नमस्ते मित्रों, आज का एपिसोड बहुत ही इम्पोर्टेंट एपिसोड है। आ, हमारे साथ आज जो गेस्ट हैं वो Brigadier Devinder Singh हैं, जो सत्तर ब्रिगेड के कमांडर थे कारगिल में, बटालिक सेक्टर में। Kargil war हीरो हैं। और एक ये एपिसोड इसलिए भी यूनिक है क्योंकि मेरे साथ इस एपिसोड को होस्ट करने के लिए Shiv Kunal Verma जी हैं, जिनसे आप पहले मिल चुके हैं, दो एपिसोड्स हम कर चुके हैं ऑलरेडी। भारत के सबसे बेहतरीन मिलिट्री हिस्टोरियंस में से एक, और इस Kargil war को फिल्म करने वाले दो जर्नलिस्ट थे, उनमें से एक Shiv कुणाल जी थे। तो मैं पहले सर आप थोड़ा एक्सप्लेन कर दीजिए, जब हम देवेंद्र सर से बात करेंगे, लेकिन पहले आप ये बता दीजिए दर्शकों को कि क्या बटालिक सेक्टर की इम्पोर्टेंस क्या है, वो सेक्टर क्या, किस तरीके से उसकी ज्योग्राफी क्या है, और एक कारगिल का पूरा सेक्टर का ही बता दीजिए, उसके बाद फिर बटालिक भी उसमें इंक्लूड हो ही जाएगा।
Thank you Haryana. कहते हैं कि खोटी चवन्नी घड़ी घड़ी वापस आ जाती है तो अभी वो ये हमारा तीसरा सेशन है मेरे ख्याल से। ब्रिगेडियर साहब आपके साथ इट्स ऑलवेज अ प्लेजर। तो कारगिल की जब हम बात करते हैं तो क्या होता है कि हमारे दिमाग में कारगिल टाउन होता है और कारगिल की लड़ाई, कारगिल का हमारे को जिससे भी बात करो उनको एक वेग सा आइडिया है कि इस एरिया में जोजिला क्रॉस करो तो कारगिल आ जाता है। लेकिन असलियत यह है कि वो बहुत ही बड़ा सेक्टर है, उसमें आ, उसका पूरा स्कोप अंडरस्टैंड करने के लिए वहाँ जाना पड़ता है कि बिल्कुल ही, और इतना होस्टाइल टेरेन है। अब तो जोजिला में टनल भी बन रहा है, लेकिन और रोड्स भी थोड़ी अब थोड़ी ब्रॉड हो गई हैं, लेकिन जोजी जोजिला जो सोनामर्ग से आप ऊपर जाते थे तो सोनामर्ग से इमीडिएटली ट्रांजिट कैंप से आप जिगजैग करके जोजिला पास आता था। और जोजिला में एक कैप्टन्स मोड़ होता था, वहाँ पे तो इतने सारे मेरे ख्याल से मेमोरियल्स हैं, वो कैप्टन्स मोड़, बहुत गाड़ियाँ गई हैं नीचे और वहाँ पे सबके मेमोरियल लगे हुए हैं।
क्या होता था? अच्छा।
बिल्कुल पुराने ज़माने में तो उसको क्रॉस करना बहुत खतरा से खतरे से भरा हुआ था। अब वो थोड़े ट्रैक्स ज़्यादा ब्रॉड हो गए हैं। ये वो विंटर के महीनों में जोजिला बिल्कुल कट ऑफ हो जाता है क्योंकि वहाँ बहुत ज़्यादा बर्फ़ गिरती है और वहाँ पे एवलांचेस वगैरह का काफ़ी प्रॉब्लम है। बल्कि मेरे ख्याल से 200 आदमी मारे गए थे वहाँ पे हमारे ग्रेफ के, कुछ भी हो सकता है उस एरिया में। अब आप कारगिल को जब आप क्रॉस करते हो, ये जोजिला को जब आप क्रॉस करते हो तो एकदम से पूरा टेरेन बदल जाता है। सोनामर्ग तक तो बड़ी हरियाली है, पेड़ हैं, नदियां हैं, उसमें ट्राउट भी है, ये है वो है, पर जैसे ही आप ऊपर आते हो आप मेंटली आगे क्या है आपको कोई आइडिया नहीं है। पर जब आप एक दूसरी साइड में जोजिला के एक तरफ सोनामर्ग है, एक तरफ डुमरी है। जब आप गुमरी में पहुंचते हो तो ऐसा लगता है कि आप मूनस्केप पे आ गए हो। और जो इमीडिएट कॉन्ट्रास्ट है वैली के साथ, जो हरियाली और पेड़ और ये और वो, और सडनली ये बिल्कुल ही बैरन एरिया है, उसके आगे और भी बैरन है, पर वो जो इमीडिएट कॉन्ट्रास्ट आपको हिट करता है वो आपको काफ़ी जोर से लगता है। गुमरी के आगे एट माउंटेन डिवीजन का हेडक्वार्टर्स था, मुगलपुरा करके उन्होंने पॉइंट बनाया हुआ था। वहाँ से आगे जाइए तो एक और रास्ता है जो बहुत कम लोग यूज़ करते हैं, जो आपको गुरेज के साथ लिंक करता है, मश्को और उस वाले एरिया में से, राजधान पास से। इधर से आप कश्मीर वैली से आए तो आप राजधान पास को क्रॉस करके गुरेज में जाते हैं, लेकिन आप गुरेज के आगे भी जाओ तो एक और पास क्रॉस करके आप ये ये मश्को के एरिया में आ जाते हो और वहाँ से भी आप द्रास को आ सकते हो। अब ये एरिया में बहुत ज़्यादा पाकिस्तान का मूवमेंट रहा था 47 48 में भी, इसमें सेवन कैवलरी ने टैंक्स यूज़ किए थे, बहुत सारा ड्रामा हो चुका है जोजिला के ऊपर। जोजिला से आप आगे जाओ तो फिर आपके काफ़ी आगे जाना पड़ता है, फिर आप आते हो एक साइड में मश्को वैली आ जाती है पूरी, फिर आप आते हो द्रास पे। द्रास कहते थे कि it's the second coldest place on the planet, और वहाँ पे काफ़ी लोग सियाचिन की बहुत बात करते हैं इसकी, पर इस वाले सेक्टर में पोस्ट को होल्ड करना, क्योंकि यहाँ बहुत बर्फ़ गिरती है और एवलांचेस का बहुत खतरा है, तो ये एक और कारण था क्योंकि इस एरिया में विंटर में हम लोग विड्रॉ कर जाते थे, पाकिस्तान भी अपनी साइड में चले जाते थे, क्योंकि वहाँ पे किसी को रखना बहुत मुश्किल होता था। फिर आप जाइए द्रास से आगे, और और जैसे आप आगे आगे जाते हो और भी ज़्यादा बैरन हो जाता है, और फिर आप आते हो कारगिल। कारगिल टाउन सुरू नदी आती है और वो आके वहाँ पे उसी के एज पे उन्होंने का कारगिल की का शहर है। शहर क्या छोटा सा ही टाउन है। अब तो वहाँ पे उन्होंने रनवे वगैरह भी बना दिया है, एयरफील्ड भी बन गया है। फिर आप कारगिल से जाइए आगे तो फिर आपको एक जो ये लेह को जो रास्ता जाता है वो फतुल्ला से होते हुए फिर लामायुरु होते हुए फिर वो इंडस वैली में आ जाता था। वहाँ से आप राइट मुड़ के करीबन मेरे ख्याल से सर 200 किलोमीटर होगा वहाँ से ले, और बिल्कुल फ्लैट रोड है, उसके बाद आप चलते रहो। लेकिन अगर आप इंडस वैली के साथ दाहिने मुड़ने की जगह आप बाएं मुड़ जाओ तो आपका बटालिक सेक्टर आ जाता है। और जब तक आप इस एरिया में आते हो इंडस का पूरा रंग बदल जाता है, क्योंकि जब इंडस लद्दाख में है तो उसमें बहुत कम पानी है। सेवेंटी ब्रिगेड जो क्यारी में होती थी, मैं मेरे पिताजी भी उस ब्रिगेड को कमांड किया था, कर चुके थे। उस टाइम हम क्यारी में थे, उसमें तो आप नदी को आप एक्चुअली कोई करता नहीं था क्योंकि खतरे से थोड़ा जोखिम था, बट उसमें you could have actually waded across in थोड़ी जगह थी जहाँ आप क्रॉस कर सकते थे। जो बतांग वगैरह में तो आराम से उसको जहाँ पे नदी थोड़ी फ्लैट आउट हो जाती थी। लेकिन जब तक आप यहाँ पे इंडस का पूरा रंग बदल जाता है, इसके वॉल्यूम ऑफ वाटर, एक तो संस्कार भी आ गई, फिर आपके बहुत सारी आदि छोटी छोटी नदियाँ आ जाती है, तो उसका वॉल्यूम ऑफ वाटर अब जो इंडस आपकी यहाँ पे चल रही है बिल्कुल इट्स अ रेजिंग टॉरेंट बिल्कुल। अब ये जो मेन इंडस है वो पाकिस्तान को चली जाती है बटालिक से, एक वहाँ से एक और नाला आता था यालडोर नाला, वो वाले नाले के अंदर जाओ तो मेरे ख्याल से तो कितना था, तीन चार दिन का वॉक था आपके गाना चौक का हेडक्वार्टर्स तक। तो हाँ, दो दो थ्री डेज थ्री डेज मार्च।
दो, दो, दो रातों का दो रात वन हाँ थ्री डेज हो गया।
तो इनका जो इलाका था बिल्कुल ही कम्प्लीटली आइसोलेटेड था। और फिर वहाँ से इनके सेक्टर से अगर आप ये ईस्टवर्ड जाइए फिर आपका ये पूरा एरिया आ जाता था, ये जो चोरबतला और ये सब टुवर्ड्स हनीफ सियाचिन के लिए निकल जाता था।
सियाचिन ब्रिगेड।
तो ये सर सेक्टर आपका द फॉरगॉटन सेक्टर था, क्योंकि सारी मीडिया तो द्रास और आ, ये गुमरी और द्रास और उस एरिया में थी, जहाँ पे सारी आर्टिलरी भी वहाँ पे एम्प्लॉयड थी, जो जितनी भी एट डिवीज़न की फाइटिंग हो रही थी। आप लोग थ्री डिवीज़न के हिस्सा थे, आपकी आपकी brigade ad hoc brigade add on हुई थी। आपका वहाँ पे आ, मीडिया के ग्लेयर के बाहर आपकी जितनी भी लड़ाई हुई है उधर हुई है। और आपकी जो यूनिट्स हैं, जब आपका ब्रिगेड हेडक्वार्टर्स आप ऊपर लेके आए हो उस टाइम मेरे ख्याल से आपका सिर्फ ब्रिगेड हेडक्वार्टर था, आपके पास तो एक एक या दो पलटनें थी जो बाद में आई, कुछ नहीं था। और उसके बाद वो आपको यूनिट्स देते रहे और उसमें मेरे ख्याल से ग्यारह यूनिट्स थी आपके पास लड़ाई के एंड तक। तो ये जो फॉरगॉटन सेक्टर था ये हमारा है बटालिक सेक्टर, जिसके बारे में बहुत कम चर्चा हुई है। एंड आज जब ब्रिगेडियर साहब इधर हैं तो आप बताइए।
और ये फॉरगॉटन सेक्टर था, इसका कारण क्या है? मतलब क्यों बोलते हैं?
यही कि इसका एक तो ये बड़ा आइसोलेटेड है, उस एरिया में जाना बहुत मुश्किल था।
एक तो ये आइसोलेटेड है। अच्छा।
अब आपने जिक्र किया है कि दो जर्नलिस्ट गए थे, एक विक्रमजीत सिंह था इंडियन एक्सप्रेस का और मैं, मैं था। हम क्यों गए? क्योंकि हमको हेलीकॉप्टर मिल गया। वो पैदल जाने के लिए तो तीन दिन के लिए कौन चलेगा वहाँ पे, और वैसे भी वहाँ शेलिंग वेलिंग काफ़ी हो रही थी।
हम्म।
इनका सेक्टर तो देखने लायक था। बाकी एट डिवीजन की जितनी भी फाइटिंग हुई है वो नेशनल हाईवे वन ए पे हुई थी।
हम्म।
तो जब मैं पहली बार ही गया हूँ, ब्रिगेडियर साहब थे वहाँ पे, मैं मैं जनरल बुधवार के साथ गया था जो जी ओ सी थ्री डिव थे, जिसके अंडर इनकी ब्रिगेड फंक्शन कर रही थी। तो पहली बार ही हम उस टाइम मिले थे। आप बड़े स्मार्ट लग रहे थे लड़ाई के बीच में भी, टर्न आउट वन आउट बिल्कुल फर्स्ट क्लास था सर। सो
और जो रिकॉर्डिंग की है उसमें भी अब जिन लोगों को देखना है वो देख सकते हैं, फिल्म जो आपने किया है।
वो Kargil Kashmir बारामूला टू Kargil, जो बाद में बिल क्लिंटन को भी दिखाई गई थी वो फिल्म, बट वहाँ पे मिले थे सर पहली बारी।
हम्म।
और अब हम चंडीगढ़ में बैठे हुए हैं, बात कर रहे हैं। तो आप थोड़ा सा थोड़ा और मैक्रो लेवल में बटालिक सेक्टर एक्सप्लेन करो सर व्यूअर्स को।
सो मैं फिर थोड़ा सा इवेंट्स के साथ कनेक्ट कर देता हूँ और फिर पहले पहले बटालिक सेक्टर का बतला देता हूँ, पर थोड़ा सा इवेंट्स जो भी जहाँ तक अभी पहुँचे हैं वहाँ तक उनका भी नरेशन कर देता हूँ थोड़ा सा। बटालिक सेक्टर जैसे आपने बतलाया कि 70 इन्फेंट्री ब्रिगेड जो कि मैं कमांड कर रहा था, ये एक ब्रिगेड था हिस्सा थ्री डिवीज़न का ही, और थ्री डिवीज़न ही सारी देख रही थी पूरे कारगिल एरिया को, जोजिला से लेके सियाचिन ब्रिगेड के आखिरी तक सब कुछ थ्री डिवीज़न के नीचे ही आता था। परंतु जो सत्तर ब्रिगेड है इसको 1997 में नीचे ले आए थे। मैं नहीं था कमांड में, मेरे से पहले मेरा प्रेडिसेसर था। इलेक्शंस होनी थी कश्मीर वैली में, तो उसलिए उसको 1997 में कश्मीर वैली के इलेक्शंस को बोल्स्टर करने के लिए, उसको थोड़ा सा और ट्रुप्स को ऐड ऑन करने के लिए, क्योंकि इलेक्शंस के लिए ज़्यादा ट्रुप्स चाहिए होते हैं, तो एंड इलेक्शंस हो रही थी नौ दस साल के बाद, क्योंकि 1989-90 के बाद इंसर्जेंसी सेटन हो गई थी, इलेक्शंस हुई नहीं थी। सो ब्रिगेड को नीचे लाया गया और गंदरबल की ज़िम्मेदारी दी गई और वहाँ से ही फ़ारूक अब्दुल्ला साहब इलेक्ट हुए करा के। पर जैसे ये 97 में ख़त्म हो गया, 98 में इस सेक्टर में, द्रास सेक्टर में वापस जो लद्दाख में पड़ता है, फायरिंग लेवल्स बहुत हाई हो रहे थे एंड उन्होंने बोला भाई आपका काम यहाँ पूरा हो गया है, अभी आप एंड जो इंसर्जेंसी भी है, इलेक्शंस हो गई हैं, कंट्रोल में है, आपको वापस जाना है। पर ये डिसीजन आया था नवंबर 98 में आखिरी में। उस टाइम बर्फ़ पड़नी शुरू हो गई थी, जोजिला बंद होने वाला था, लार्ज स्केल ट्रूप मूवमेंट होनी हो नहीं सकती थी।
बर्फ़ पड़ना हाँ।
पर लद्दाख सेक्टर को खुश करने के लिए, जनरल बुधवार को खुश करने के लिए उन्होंने बोला यार ब्रिगेड हेडक्वार्टर लो पहले। तो मेरे को बोला कि तू अपनी सिग्नल कंपनी लेके तू किसी तरीके से टप जा जोजिला को बिफोर पासेस फुली क्लोज। जब हम गए पूरी फुल स्नोइंग हो रही थी, बड़ी मुश्किल से नेगोशिएट किया। नेगोशिएट करके जैसे अंदर गए तो वहाँ गुमरी के पास आगे दराज फायरिंग ही फायरिंग चल रही थी, खाली नाइट मूवमेंट करके हम दो दो गाड़ियाँ तीन तीन गाड़ियाँ करके हमने पार किया और कारगिल में हम वन टू वन ब्रिगेड के पास जाके पहुँचे।
आपकी एक भी पलटन नहीं थी उस
मेरे पास कोई पलटन, मेरे पास दो पलटनें थी जो कि मेरे साथ थी कश्मीर वैली में जो आई थी मेरे, बट वो उन्होंने बोला अगले साल जब पासेस खुलेंगे मई में तब कैच अप करेंगी, मीन वाइल जाके देखते हैं आपको क्या कैसे काम कैसे यूटिलाइजेशन कर।
और वो पीछे थे। और ये कौन सी दो पलटनें कौन सी थी?
सर मेरे को अभी एक वन नागा थी और एक और थी आ, मेरे ख्याल
कितने लोग होंगे सर लगभग वो जो पीछे रह गए?
वो तो आ, वो तो सोलह सौ होंगे तो दो बटालियन आठ, वो तो मुश्किल से सर हम दो दो सौ थे, हम मुश्किल से
1600। और आपके साथ जो आए?
ब्रिगेड हेडक्वार्टर तो बड़ा स्केलेटन स्टाफ होता है।
स्केलेटन होता है, उसके सिग्नल कंपनी के कुछ बंदे थे, मुश्किल से दो सौ बंदे थे हम करा के देर एंड तो ये लड़ाई वाली फौज नहीं, ये तो हम खाली कंट्रोल एलिमेंट थे और कम्युनिकेशन वाली थोड़ी सी एलिमेंट थी। तो जैसे वहाँ पहुँचे तो आगे के इवेंट्स में बाद में नरेट करता हूँ, पर मैं टेरेन पे आ जाता हूँ कि टेरेन जैसे कुणाल साहब ने बताया कि टेरेन ऊपर जाके थोड़ी सी फ्लैट हो जाती है, नीचे ग्रीन है बाल्टल तक, उसके बाद आप क्लाइंब करना शुरू करते हो सोनामर्ग से, वेरी स्टीप क्लाइंब, जोजिला क्रॉस करते हो, थोड़ी सी पहाड़ हैं बट थोड़ा सा पहाड़ों में फ्लैट एरिया है कारगिल तक देर, एंड उसमें से आपको नेगोशिएट करना है। मशको वाला जो एरिया है उसके अंदर भी एलओसी से एक पहाड़ी बीच में आती है तो वो प्रोटेक्टेड है, तो गुमरी एरिया जो है वो पाकिस्तान की फायरिंग से प्रोटेक्टेड रहता था क्योंकि बीच में एक ridge line ridge line parallel to the road आती थी और फिर एलओसी थी दुश्मन की तरफ।
ब्रिज आ जाए
पर जैसे वो गुमरी वगैरह ख़त्म हो जाता था और द्रास द्रास पहुंचने वाले थे तो सारा एरिया पाकिस्तान की जो के साथ जो लाइन ऑफ कंट्रोल थी उस लाइन ऑफ कंट्रोल से सारा हिल्स दिखाई देती थी एंड डिस्टेंस था छः से सात किलोमीटर। आम तौर पे फ़ौज की जो वेपन्स हैं वो अठारह सौ से दो हज़ार ढाई हज़ार तक फायर कर सकती हैं, मशीन गन्स वगैरह इतनी फायर करती हैं अनलेस आर्टिलरी गाना फायर कर रहे हो। बट उन्होंने क्या किया था, एयर डिफेंस वेपन्स होती हैं उनकी रेंज थोड़ी सी ज़्यादा होती है बिकॉज वो ऊपर फायर करती हैं, पर उनको डिप्रेस करके उन्होंने डायरेक्ट एक्शन रोल में लेके हाईवे के ऊपर फायर करते थे, उससे उनको छः से सात किलोमीटर रेंज मिल जाता था। उससे वो आमतौर पे स्पॉट फायरिंग, गाड़ी नहीं जा रही है उनको दिखाई देती थी, फटाफट फायरिंग शुरू कर देते थे। तो हमारे पास कुछ साधन रहते थे, एक तो रात को मूव करो, दूसरा है कि दिन के समय करना है तो थोड़ी सी अपनी आर्टलरी को बोलो भाई थोड़ा सा सप्रेस करेंगे एक आधी जगह पे जहाँ से लग रहा है ज़्यादा है करके, एंड या फिर छोटी छोटी पॉकेट्स में करो, उससे बाय टाइम वो शुरू करते थे अपना फायरिंग, आप कहीं और आड़ ले आड़ ले लेते थे। तो ऐसे ऐसे करके हम किसी तरीके से करते करते हम सेफली बिना कोई इंसिडेंट के वापस तो नहीं, कारगिल पहुंच
वापस कारगिल पहुंच गए हो।
कारगिल पहुंच गए, आगे की तरफ जा रहे हो।
एंड uh, कारगिल के एक बारी पहुंच गए तो उसके बाद तो फिर ड्राइव नॉर्मल है जैसे ही बतला रहे थे। हम हमारे को खालसी में रखा गया, हम क्यारी तो वापस नहीं गए, बट हमको खालसी खाली पड़ा था तो खालसी में बोला आप अपना पोजीशन लगाइए। तो खालसी में मैं विंटर्स के लिए फिर वहाँ हेडक्वार्टर को लगा लिया और ये मौका मेरे को मिल गया विंटर्स का, जो कि दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, इन चार महीने में रिज़र्व ब्रिगेड का, मैं रिज़र्व ब्रिगेड था। रिज़र्व ब्रिगेड का मतलब होता है कि आपके पास कोई ग्राउंड होल्डिंग रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होती। जो डिप्लॉयड ब्रिगेड है पाकिस्तान के अगेंस्ट, उनका काम होता है ज़मीन को के ऊपर होल्ड रखना और उसको बचाना दुश्मन से। रिज़र्व ब्रिगेड का काम होता है, समझो इनके अंदर कोई दिक्कत आए, आप मदद आप मदद के लिए आएंगे, या फिर आपको कहीं ऑफेंसिव करना है पाकिस्तान के अंदर तो उसके लिए जाएंगे। ट्रुप्स होने चाहिए, पर ट्रुप्स तो थे नहीं। एंड uh, करके तो आपकी ये दो कंटीजेंसी होती हैं, आप मदद करेंगे इनकी या फिर आप ऑफेंसिव के लिए जाएंगे। तो उसके लिए मैं अपनी रेकी करता रहा। मैं भी इस एरिया में सर्व नहीं किया था, तो पूरा रेकी किया। One two one Siachen brigade का एरिया, चाइना के साथ जो एरिया था, तिब्बत के साथ वन वन फोर ब्रिगेड का एरिया, वन टू वन का ब्रिगेड का एरिया इतना था। तो इन तीनों ब्रिगेड सेक्टर्स को अच्छी तरह जो भी टाइम मिल गया स्टडी करने का।
टाइम मिल गया स्टडी।
और उस टाइम क्या होता है कि फ़ौज में हम एक सिस्टम है, तरीका है कि ब्रिगेड लेवल से लेके ऊपर तक वॉर गेम चलती है। वॉर गेम का मतलब कि कोई एक बंदा दुश्मन बन जाता है, वो फिर दुश्मन की तरफ से कहता है भाई मैं ये कर रहा हूँ। आपका काम होता है कि अपने प्लान्स जो बनाए हुए हैं उनको उसके सामने पिच करना, ताकि वो कामयाब होंगे या नहीं होंगे। उस बंदे को छूट होती है भाई तू अपना दिमाग लगा और हमारी कमज़ोरियाँ दिखा। उन कमज़ोरियों को फिर हम बाद में बैठ के अपने टाइम पे दूर करते हैं। तो ऐसा ये किस्म का सीखने का तरीका है ताकि हमारी कोई कमज़ोरी रह ना जाए। जब दुश्मन आएगा तो हमारी जो कमज़ोरियां हैं हमको पता चल गई हैं और हम उनको दूर पहले से ही कर सकें। तो ब्रिगेडों की वॉर गेम थी, उन सब की वॉर गेमें मैंने चलाई।
ये कब हुई थी सर वॉर गेम लास्ट वाली?
ये ये दिसंबर से नहीं, ये तो अलग अलग थी। पहले ब्रिगेड की हुई, फिर डिवीज़न की हुई और फिर कोर की हुई। अच्छा, जो ब्रिगेड और डिवीज़न वाली थी वो तो हो गई दिसंबर जनवरी, सॉरी जनवरी के आखिरी तक ख़त्म हो गई
उन्नीस सौ निन्यानवे।
99 में। एंड फरवरी में डिवीज़न की हुई एंड अप्रैल में सात अप्रैल को होनी थी कोर की वॉर गेम। अब कोर की वॉर गेम में तो उस कोर का सेक्टर तो बहुत बड़ा था, उस टाइम खाली पंद्रह कोर ही था जो कि श्रीनगर में था। तो उसके लिए एट डिवीज़न जो कि अगेन होल्डिंग डिवीज़न नहीं था, वो काउंटर इंसर्जेंसी के लिए डिप्लॉय, काउंटर इंसर्जेंसी ग्रिड में डिप्लॉयड था। तो ऑटोमेटिकली फिर उनके पास जिम्मेदारी गई उनके जीओसी के बाद कि और डिवीजन डिप्लॉयड हैं, उनके अगेंस्ट ही हम प्लान टेस्ट कर रहे हैं, तो आप बनो उनका रेडलैंड कमांडर। तो जनरल महेंद्र पुरी जो बाद में द्रास सेक्टर में डिप्लॉय हुए हैं अपनी डिवीज़न लेके एट डिव, बट वो उस टाइम कश्मीर वैली में थे। मैं भी जब कश्मीर वैली में था गांदरबल में, उनके नीचे ही था। तो इसलिए उन्होंने बोला यार मेरे को लद्दाख का ज्ञान नहीं है, तो तू मैं संभाल लूँगा सारा दुश्मन का रोल रेडलैंड का जोजिला तक, और जोजिला के ऊपर तक जो थ्रेट डेवलप करना है दुश्मन की तरफ से वो जिम्मेदारी तू ले। और उस एरिया को जो पड़ता है लद्दाख के सामने पाकिस्तान एरिया, उसको कहते हैं F C N A, force commander northern areas. वो ऑफिशियल डेजिग्नेशन है उस सेक्टर का पाकिस्तान की तरफ से भी, और हम भी उसको वही बोलते हैं। तो मेरे को बोला जो तुम कमांडर एफ सी एन ए है और तुम वहाँ की वॉर गेम अलग प्ले करेगा, और जी ओ सी साहब अपने जनरल बुधवार जोजिला और नीचे की सारी वॉर गेम श्रीनगर वैली की और पूरे वहाँ के बॉर्डर की जे एंड के के वो प्ले करेंगे वो करके।
तो इस इस war game में ये थ्री थ्री डिवीज़न का क्या रोल था?
थ्री डिवीज़न का रोल था क्योंकि three division holding holding division Ladakh sector की थी, उसी का हिस्सा था
holding holding हाँ और वन टू वन भी उसी उसी का हिस्सा डेसिग्नेट हो गया था।
ना। वन टू वन का खाली नाम ही इंडिपेंडेंट था, बट ये हाँ। शुरू से आई मीन काफ़ी देर से ये थ्री डिव के नीचे ही डायरेक्ट अंडर कमांड था।
और वन वन फोर जिसका आपने अर्लियर ज़िक्र किया है वो तांगसे में होते थे। तांगसे से वो क्यारी आ गए थे क्या? तो तांगसे में तो सर क्यारी वाला सेक्टर कौन होल्ड
नहीं, वो तांगसे में थे। वो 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 extend one one four extend करके कर ही कर ही रहा था, वही कर रहे थे। वन वन फोर को ही दे दिया था।
पर वो तो बहुत ही वास्ट एरिया
वो चाइना के उस टाइम कोई थ्रेट नहीं था, जैसे कि अभी आपको ने बाद में पता चला कोई लिव एंड let live वाला वो रूल्स बनाए हुए थे दैट कुछ नहीं होगा, हाँ। तो इसलिए वो
पूरा चुबार वुबार सब खाली था।
एंड इसमें कमज़ोरी एक आ गई थी जो कि देर कि इस सेक्टर को बहुत ज़्यादा ये कमज़ोर किया, बहुत हल्का कर दिया था। इससे अंदर पहले जबकि हमने सियाचिन ऑक्यूपाई किया था 1984 में, तो एक 28 डिवीज़न भी डाली थी।
सर। हाँ सर, जिसको बाद में कुपवाड़ा ले गए।
हाँ, तो लद्दाख सेक्टर में फिर दो डिवीज़न थी, एक 28 डिवीज़न थी जो पाकिस्तान को देख रही थी वन टू वन को, और ये कारगिल वाले सेक्टर को देख रही थी, और ये जो थ्री डिव थी ये खाली चाइना और तिब्बत को देख रही थी। पर क्या हुआ कि जैसे इंसर्जेंसी शुरू हुई वैली के अंदर 89 90 के अंदर, तो मेरे ख्याल 91 में, मेरे को याद एग्जैक्ट नहीं है ना, 89 90 में 28 डिव को नीचे ले आए थे ताकि वहाँ ज़्यादा ज़रूरत पड़ गई थी इंसर्जेंट्स को फाइट करने की।
एटी नाइन एटी नाइन में हुआ था।
एंड पहले ये आए और फिर लाइक I said 97 में दूसरी गल, आई मीन गलती ज़रूरत पड़ी तो सेवेंटी ब्रिगेड को भी दो बटालियन के साथ नीचे ले आए।
तो ये जो इतना सेक्टर था
तो पूरा लद्दाख खाली।
ये फिर खाली हो गया ना लद्दाख से।
खाली हो गया, तो मतलब ये तो वो भी देख रहे हैं ना, जो हमने शायद पिछली बार भी बात की थी कि आप, आपका एनिमी तो देख ही रहा है आपकी कमजोरियाँ कहाँ पे हैं,
वो तो वैक्यूम आपका वैक्यूम होगा वो तो घुसेगा, वो तो सीधी।
एंड वहीं से घुसे वो।
वही ये पॉइंट वैसे भी डिस्कस होते थे। वो कह रहे हैं हम ये जिसको कहते हैं ना कैलकुलेटेड रिस्क ले रहे हैं क्योंकि हमको रिजल्ट चाहिए कहीं और। ये हर किसी काम के अंदर भी पूरे हंड्रेड परसेंट रिसोर्सेज तो मिलते नहीं हैं। तो जो कमांडर्स उस टाइम थे उन्होंने अपनी तरफ से इसको एक कैलकुलेटेड रिस्क लिया कि भाई ठीक है, हमको पता है कि वहाँ ट्रुप्स कम हैं।
They knew it.
तभी मेरे को जब जैसे मैंने बोला ना, मेरे को नवंबर में बोला तू तो जा आगे, अब वापस जा अपने एरिया में, ट्रुप्स आते रहेंगे ताकि कुछ हौसला बधाई उधर लद्दाख सेक्टर में हो जाए कि भाई ब्रिगेड हेडक्वार्टर आ गया या कुछ आ गया। तो ये उन्होंने कैलकुलेटेड रिस्क लिया था कि वो इलेक्शन भी करानी थी, सब कुछ कराना था, ना इधर काम होना था ना उधर काम होना था। तो उन्होंने जो भी कमांडर थे उन्होंने अपनी
पर ये जो एक्सरसाइज की जो बात कर रहे हो आप war game की, इसमें उसका मतलब महेंद्र पुरी नाउ उसको डिफेंडिंग कमांडर बना दिया।
war game किया। हाँ नहीं नहीं सर, महेंद्र पुरी पहुँचा ही नहीं था ना अभी तक साथ है।
वो इसकी बात नहीं कर रहा हूँ सर, ये जो आपकी अप्रिसिएशन की जो आपकी एक्सरसाइज हो रही थी में आपको इन्होंने नॉर्दर्न आर्मी या नॉर्दर्न एरियाज के
मैं थ्री डिव के अगेंस्ट पिच हो रहा था and Mohinder Puri as Redland army commander against the rest of J and K, rest of Srinagar valley.
I see, he was not eight div, he was
है, नॉट एट डिव। एट डिव का तो काम ही नहीं होता। ये ये वॉर गेम जो होती है जनरली लाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर एनिमी के साथ वो वाली कहानी है, अंदर वाला मामला जनरली ज़्यादा डिस्कस।
नहीं, रेडलैंड कमांडर क्या है?
रेडलैंड मतलब हम ब्लू लैंड होते हैं हर टाइम, हमको नीला देश बोला जाता है और जो दुश्मन होता है उसको हम लाल देश बोलते हैं।
अच्छा।
तो इंग्लिश में रेडलैंड और ब्लू लैंड कह लो। तो मेरा मतलब है कि हमारे में से एक बंदे को हम बनाते हैं
तो आप you were pretending to be a
red
enemy Redland commander और लाल देश for the against the Ladakh sector. तो थ्री डे मेरा दुश्मन था इंडियन इंडियन साइड से, एंड महेंद्र पुरी था Redland for the rest of the Kashmir valley,
और मोहिंद्र पुरी आर्मी
ठीक ठीक।
right there. तो बिकॉज उसकी भी डायरेक्ट होल्डिंग रोल थी, वो अपने अगेंस्ट तो दुश्मन हो नहीं सकता कि मैं, मैं बैठा हुआ हूँ बॉर्डर पे और अपनी प्लान टेस्ट कर रहा है। और कोर कमांडर होता है जो ऊपर बैठा हुआ, जिसके कि दोनों हम उसके नीचे थे, बट वो ये वॉर गेम उसके बेनिफिट के लिए रन होती है ताकि वो बोले कि भाई मेरे को ये ये कमजोरियाँ इन लड़कों ने पॉइंट की हैं और उसका जवाब देता है, मैं आऊँगा उसके ऊपर, राइट।
पर ये जो एक्सरसाइज है इसका थ्रेट परसेप्शन इज किस एरिया पे फोकस था? ये नेशनल हाईवे वन ए और या पूरे लद्दाख सेक्टर?
सर इसमें जो था ये पाकिस्तान साइड के से वॉर गेम था, ना ना कि चाइना साइड से। चाइना को हम डोमिनेंट समझ के चल रहे थे, वॉर गेम नहीं था, नहीं आया।
सो चाइना इसमें नहीं आया, तो फिर आपका फिर यही सारा पूरा सेक्टर फिर
ज़्यादा से ज़्यादा ये फैक्टर आ जाता है भाई चाइना आएगा मदद करने के लिए, नहीं आएगा। वो चीज़ को हमने डिस्कस किया कि चाइना उस टाइम जो सिनेरियो था 99 में कि चाइना थोड़ा बहुत अलर्ट करेगा, थोड़ी बहुत हरकत करेगा, बट इंटरवीन नहीं करेगा।
तो रवि रवि रिखी ने भी जो फोर्थ राउंड किताब लिखी थी 1984 में या कुछ, उसने भी यही प्रीमाइस पे काम किया था कि चाइना विल बी डोमिनेंट रहेगा और ये पूरा यहाँ पे होगा और ये रोड कट ऑफ करेंगे एटसेट्रा।
Now the thing is that when you uh, I went back into the uh, this thing there and थोड़ा सा होमवर्क किया था कि ये जो सा प्लान था, द, ये जो फायरिंग होती थी द्रास पे, ये जब 1984 पे हमने सियाचिन को लिया था तो 1984 में पाकिस्तान को समझ नहीं आया अभी क्या करें, क्योंकि हमने सरप्राइज़ करके ये पीक्स पकड़ ली। अभी उन्होंने बड़ी कोशिश की, वो पहाड़ियाँ इतनी ऊंची हैं कि वो ए, उनको पता चला ले नहीं सके, उन्होंने बड़ी कोशिश की दे
सियाचिन में पाकिस्तान नहीं है, ये आपके दर्शकों को समझ लेना चाहिए।
वहाँ नहीं है वो।
वो ग्लेशियर पे नहीं है, वो साल्तोरो के इस साइड बैठे हुए हैं।
तो आ, हमने जैसे हमारे को इंडिकेशन मिली, कोई उनकी तरफ से माउंटेन एक्सपीडिशन जा रही थी, Italian mountain expedition, Austrian mountain expedition, तो कोई खबर आई तो बड़े अक्लमंदी से हमारे जो भी आई मीन जनरलशिप थी और कंट्री थी उस टाइम, गवर्नमेंट, उन्होंने बोला कि चलो जाओ, एंड हमने जाके कब्जा कर लिया अगेंस्ट ऑल ऑड्स। उस टाइम ना हम ट्रेंड थे, ना कुछ थे, ना कुछ थे, तो वो बड़ा। बट पाकिस्तान ने क्या किया, इसका एक काउंटर प्लान बनाया फिर कि हम वो तो ले नहीं सकते, पर हम कहीं और हिंदुस्तान को अपने भी, क्योंकि उनको भी ये लग रहा था कि एक पहले हो चुका था, नहीं इकहत्तर की लड़ाई हो चुकी थी, वहाँ उन्होंने मार खाई, अभी 84 का हो गया, फिर उनकी तरफ से उनका नाक कटा, तो उन्होंने बोला यार अभी तो हमको कुछ करना पड़ेगा। तो उन्होंने ये प्लान बनाया। ये अच्छा लुक्रेटिव टारगेट था, ये जो हम कह रहे हैं नेशनल हाईवे जो चलता है, जुजीला, गुमरी, कारगिल, द्रास, कारगिल, इसके ऊपर हम कुछ ना कुछ कर सकें और करने के काबिल उनके पास काबिलियत थी। सच्ची बात है, वो बनता है टैक्टिकली, वो प्लान बन सकता है।
और वो खाली भी था कम रिलेटिवली,
नहीं, वो खाली रखना तो हमारा काम है, सच्ची बात है, जाने, हाँ वो राइट राइट, बट मेरा कहने का तो इसलिए क्या किया, जैसे वो हुआ तो जो मैं कह रहा था कि वहाँ एक 28 डिवीज़न को रखा गया पोस्ट 1984 ताकि पाकिस्तान इस हरकत को ना करे।
वो तो हमारा ही है, लेकिन फैक्ट ऑफ द मैटर इज वो था।
मेरा कहने का मतलब है ये प्लान कंसीव हुआ था उस टाइम, बट उसके अंदर बाद पाकिस्तान ने रियलाइज़ किया कि हम नहीं एग्जीक्यूट कर सकते बिकॉज 28 डे बैठी हुई है। बिकॉज उनके लिए भी आसान नहीं है कि आप लाइन ऑफ कंट्रोल जो कि वाटरशेड होता है, सबसे लाइन ऑफ पहाड़ी जो होती हैं, हैं उसको वाटरशेड कहते हैं, उस तरफ पाकिस्तान, इस तरफ आई मीन अपना लद्दाख सेक्टर, तो उनको भी इतने सारे ट्रुप्स वाटरशेड के अक्रॉस डिप्लॉय करना कोई आसान काम।
उस साइड पाकिस्तान नहीं, उस side India, Indian, Indian Pakistan occupied Kashmir
Okay sir, force commander northern areas is in POK, right? Okay there, so fully corrected there. So उस तरफ से वो उनको भी इतना आसान नहीं है कि जब मर्जी हम पैदल चल के आ जाएं।
तो ये जब इलेक्शन वाला हुआ तब वो 18 डिवीजन नीचे आई,
28 नहीं, 28 डिवीजन तो आ गई थी 1994 उसके आ गई थी बिफोर अपना इंसर्जेंसी
तो पहले आ गई थी, 89 में आ गई थी।
3 डे आई थी।
नहीं, थ्री डे तो रेजिडेंट ब्रिगेड डिवीजन
वो तो होल्डिंग डिवीजन थी लद्दाख सेक्टर की, बट उसमें से हिस्सा 70 ब्रिगेड को भी ले आए थे दो बटालियन के साथ इलेक्शंस के लिए, राइट? ओके राइट। तो हम फिर जैसे हम जैसे मैंने बोला वापस ये प्लान था, बट इस प्लान को इम्प्लीमेंट कर नहीं सके। वो प्लान कोल्ड स्टोरेज में जैसे कहते हैं ना, वो अलमारी में पाकिस्तान ने बंद कर दिया था, राइट। अभी इसमें से क्या किया कि जबकि ये डिप्लोमेसी चल रही थी अपनी वाजपेयी साहब की और
लाहौर वाला बस
लाहौर वाला द बस डिप्लोमेसी नवाज शरीफ के साथ, तो इन्होंने क्या किया कि, कि इसको
एक्टिवेट कर,
कुछ जनरल्स ने, जिसमें मुशर्रफ लीड्स में था, जो बाद में कहानी पता चली है, और जो एफ सी एन ए कमांडर था, और एक ही जो कि श्रीनगर वैली के ऑपोजिट था टेन कोर, उनका टेन कोर है, टेन कोर कमांडर, ये तीन चार बंदों को खाली कॉन्फिडेंस में लिया और बोला कि ये प्लान हम एक्टिवेट कर देंगे। उनकी एयरफोर्स को भी नहीं पता चला, बिकॉज मैंने कई अकाउंट्स पढ़े हैं बाद में पाकिस्तान की साइड से, उनको भी पता नहीं था, रेस्ट ऑफ द आर्मी को भी पता नहीं था। तो as a result,
As a decision, military decision, वो एक स्ट्रेटेजिक डिसीजन था, वो पहले से ही प्लान था, बट उनको मौका नहीं मिल पा रहा था। अब यहाँ पे इनको मौका मिल गया। तो ऐसा नहीं है कि जो एक नैरेटिव जो बहुत चलाया जाता है कि एक रैश डिसीजन था कि वहाँ पे जाके, आ, यहाँ पे कोई सेंस नहीं बनता था पाकिस्तान का आने का, ये सब नैरेटिव है।
नहीं नहीं, ये थ्रेट तो पहले से था, बिकॉज ये एटी
पहले से था, ही इज राइट, पहले से था थ्रेट, बट जैसे कह रहे हैं कि ये टाइमिंग का चॉइस है जो मुशर्रफ ने चुना कि भाई एक तरफ से डिप्लोमेसी चल रही है, दूसरी तरफ से आप स्पैनर डाल रहे हो, ये करके, तो सारी डिप्लोमेसी वो ख़त्म हो गई ना, जो दोस्ती यारी का माहौल बना रहे थे वाजपेयी साहब, वो तो सारा ख़त्म हो गया। उसके अंदर क्या इंटरेस्ट थे, क्या थे, वो अलग एक किस्म का स्टडी है कि भाई उनको क्या मिला, इससे क्या करना चाहते थे, क्यों किया मुशर्रफ ने सोच के, किस लिए किया, बट ये उन्होंने एक किस्म का the old plan which was put in.
This was their old plan,
Now let's go back to your war game. उसमें आपका क्या अप्रिसिएशन था फाइनली?
Okay sir, उसमें
क्योंकि you are behaving as an enemy commander.
enemy commander, right? And like I said, but in this case it was not that this plan को this thing, मैंने भी प्लान एक किस्म का वही कंसीव किया, एंड एग्जैक्टली जैसे ये आए हैं वैसे ही मैंने एक इंट्रूजन प्लान किया उस टाइम भी अपनी वॉर गेम के लिए। इंट्रूजन प्लान करते करते मैंने रिक्वेस्ट किया, बिकॉज कंट्रोल वॉर गेम का कोर कमांडर के पास होता है, तो मैंने रिक्वेस्ट किया कि मेरे को दो बटालियन और दी जाएं ताकि मैं नेशनल हाईवे आपको इंडियन, इंडिया का नेशनल हाईवे लेके दूंगा। अभी तक क्या है कि जो मेरे पास ट्रुप्स हैं उससे मैं खाली नेशनल डोमिनेट कर सकता हूँ नेशनल हाईवे को।
हाइट्स ले।
तो वॉर गेम में आ, आ, मैं बैठा, जनरल महेंद्र पुरी साहब बैठे थे, वो इंटरफेयर नहीं कर रहे थे बिकॉज उन्होंने अपनी वॉर गेम उधर की कर ली थी नीचे जोजिला साउथ की, तो वो ये अरीना मेरे पास था, कोर कमांडर साहब बैठे थे और आर्मी कमांडर थे general Khanna, H M Khanna, right, वो भी ज़्यादा बातचीत नहीं करते थे, ज़्यादा जनरल किशन पाल ही थे जो कि 15 कोर कमांडर थे और उन्हीं की वॉर गेम थी, वो बोल रहे थे। तो उन्होंने बोला तू उससे पहले जब मैंने रिक्वेस्ट डाला, ये पहले जाता है रिक्वेस्ट, तो उन्होंने टर्न डाउन कर दिया था कि दो बटालियन मैं नहीं दे सकता, क्योंकि वो कह रहे हैं कि एफ सी एन ए का जो टेरेन लेआउट है उसमें कुछ एडिशनल ट्रुप्स आएंगे तो जो कोई पासेस के थ्रू आने पड़ते हैं, राइट, देयर पास का नाम बुर्जिल पास या कोई उस पास का नाम मेरे को याद नहीं है अभी, उस पास के थ्रू आने पड़ते हैं, जैसे आएंगे मेरे को खबर मिल जाएगी, हमारे पास रेकी सोर्सेज हैं, कुछ हैं, हमारे को खबर मिल जाएगी। मेरे पास कोई इंडिकेशन अभी तक नहीं आई हैं कि ये ऐसे एडिशनल ट्रुप्स कोई आए हैं, तो फिर इसलिए आप मानिए आपके पास एडिशनल बटालियन नहीं है, आप जो है उधर उसके साथ ही करिए।
सर बहुत लोगों को ये कंफ्यूजिंग लगेगा कि ये वॉर गेम एक्चुअली होता कैसे है।
ये कमरे में बैठ के जैसे हम बैठे हैं डिस्कशन, अभी भी बैठ के हम डिस्कस कर रहे हैं, नक्शे लगे हुए हैं और भी अफसर बैठे हैं, सब सुन रहे हैं, एंड एक जैसे दुश्मनों की टुकड़ी बन जाता है, वो बोल रहा है मैं ऐसे करना चाहता हूँ, उधर से वो सुनते हैं, वो कहते हैं ना ना ऐसे हो ही नहीं सकता, कमज़ोरी है, ये है। तो उससे क्या है, दोनों का ज्ञान बढ़ता है, आई मीन पार्टी का ज्ञान बढ़ता है, और जो हमारे को हम उसके आखिरी में हमको कोर कमांडर साहब को और सबको ज्ञान हो जाता है कि भाई हाँ यार एक दो कमज़ोरियाँ तो उन्होंने निकाल दी हैं, जिनको कि हम अपने टाइम पे सुधार लेंगे।
ठीक है।
मतलब यही होता है।
तो जैसे आपने कहा कि भाई मेरे को दो बटालियन और चाहिए, उसका क्या सेंस था?
हाँ, उसका सेंस था कि मेरे को
एज अ पाकिस्तानी जनरल आपको वो दो बटालियन चाहिए इस इंडिया के, इसको
नेशनल हाईवे काट के, किसी आफ्टर ऑल ये मैं बोलूँगा मैं तो दिल्ली पहुंच जाऊंगा, तो फिर मैं मेरे को चाहिए ना कुछ और चाहिए, चाहिए रिसोर्सेज चाहिए,
एटलीस्ट दो बटालियन चाहिए कट ऑफ करने।
मैं नेशनल हाईवे काट ऑफ
पर उस एरिया में ना इम्पोर्टेंट ये भी समझने के लिए कि दो बटालियन के, के साथ एज दी पाकिस्तानी कमांडर ये कह रहे थे कि मैं उसको डोमिनेट कर सकता हूँ हाइट्स को, लेकिन मैं रोड को ऑक्यूपाई और कट ऑफ नहीं कर सकता, उसके लिए मुझे दो पलटनें और चाहिए, जो उन्होंने मना कर दिया।
मैंने बोले मेरे पास कोई इंडिकेशन नहीं है,
तो ये तो टिपिकल जो वॉर गेम आप कह रहे हैं सीखने सीखने वाली बात, वो वाला एटीट्यूड पता नहीं दिख नहीं रहा इसमें एनीवे।
ऐसे ऐसे ही होता है।
नहीं दिख रहा था, बट उन्होंने बोला था कि अपने सच बोले वो कि भाई मेरे पास मेरे पास इंडिकेशंस आ जाती हैं, मेरे पास खबर का सिस्टम है।
उनका भी अप्रिसिएशन
सी आफ्टर ऑल बाहर क्रॉस की खबर रखना भी आर्मी का तो इतना
तो वो उन्होंने पॉसिबिलिटी रूल आउट कर दी कि भाई दो बटालियन नहीं आ सकती विदाउट अस।
नहीं हाँ इंडिकेटर्स कोई नहीं है तो अभी नहीं है तो फिर मैं तेरे को क्यों बोल दूँ, मैं खाली आई मीन जब है ही नहीं इंडिकेटर्स तो let's play the war game जैसे कि इंडिकेटर्स हैं, क्योंकि हम आज की डेट पे कर रहे हैं। तो ऐसा ठीक है, तो देर तो हमने इंट्रूजन वही प्ले किया, मैंने द्रास के ऑपोजिट टाइगर टोल हैं, ये सब इन एरियाज़ के ऊपर इंट्रूजन दिया, मश्को में दिया, काकसर में दिया, बटालिक में दिया, चोरबाटला में दिया, ऊपर दिया, राइट, सब जगह इंट्रूजन
ऊपर दिया, आगे जाइए, कहाँ चोर बटला सब सेक्टर हनीफ नहीं होता था।
सब सब जो उस टाइम सबसे तो हनी नहीं था, श्योक श्योक एरिया के साउथ में,
हाँ, तो ये अपना ये पूरा जो सीपी एरिया जो कहलाता है वहाँ तक, जो आपने सियाचिन की बेस तक गए हैं आप।
करेक्ट, बेस तक गए, राइट,
और और इसकी ब्यूटी ये है कि जब आप ये डिस्कस कर रहे हो ये एक्चुअली हो रहा है,
एग्जैक्टली सर ये सात सात अप्रैल दिसंबर में तो शुरू हो गई थी।
ये कब हो रहा था? अप्रैल में हो रहा था,
और जब ये डिस्कस कर रहे हैं, वॉर गेमिंग कर रहे हैं और थ्योरेटिकली बात कर रहे हैं, लेकिन वो वो चल रहे हैं, नहीं नहीं वो आ रहे हैं
तब वो वो चीज हो चुकी थी।
It was in process.
चारों
It was in process they but not detected, right.
तरफ, हमको नहीं मालूम था, तो हम थ्योरेटिकली बात कर रहे हैं, उनका वो एक्चुअली प्रैक्टिकल शुरू ही हो चुका है।
So तो जब इसमें जो दो तीन सवाल जवाब हुए, Between me and the, and the corps commander, because I was the uh, red land and he was the blue land basically. So he says, um, पहली चीज़ तो मैं बोला भाई मैंने तो दो हेल्प बटालियन मांगी थी, उसने जवाब दे दिया, मैं, मैंने बतला दिया आपको कि भाई मेरे को इंडिकेशन आ जाएंगे तभी मैं नहीं दे सकता। दूसरी चीज़ उन्होंने सवाल पूछा तो क्या कर लेगा यहाँ आके बैठ के, तू आके क्या कर लेगा यहाँ बैठ के, क्या करेगा? मैं बोला नेशनल हाईवे में इंटरफियर इंटरफेरेंस करूँगा। कहता वो तो अभी भी फायरिंग हो रही है, तेरे को पता 97 से 98 में, अभी तो 99 में तो धनाधन फायरिंग हो रही है, आई मीन चल रही है, तो वो तो फायरिंग तो चल रही है। तो ऐसे फायरिंग मैं इतनी और इंक्रीज करा दूंगा ताकि आपकी कोई मूवमेंट ट्रुप्स की ना हो सकेगी। तो कहता है you see that मेरे पास मेरा काम क्या है लद्दाख सेक्टर में, मेरे को अगले साल के लिए स्टॉक अप करना है, जैसे जोजिला पास खुलेगा मैंने स्टॉकिंग करनी है। तो आ, मेरे पास मनाली उपशी हाईवे भी थोड़ी देर के लिए खुलेगा, उस टाइम पूरा तैयार नहीं, ऑपरेशनल नहीं था, तो, तो, तो वो भी है मेरे पास। मेरे पास मैं आर्टिलरी से सप्रेस करूँगा, नाइट मूवमेंट करूँगा, जैसे आप लोग आए हो मेरे पर भी रात को ही हमने कर कर आके, तो मैं तो अपनी स्टॉकिंग किसी तरीके से पूरी कर लूँगा करा के देर। मैंने बोला उस टाइम कि सिविलियन स्टॉकिंग कहाँ से होगी? सो ही सेज यार ये किसकी वॉर गेम चल रही है? तो ऐसा कोर की वॉर गेम चल रही है करा के, हाँ, और मैं कौन हूँ? तो मैं बोला आप कोर कमांडर हैं। तो भाई मैं मिलिट्री मैन हूँ, let's restrict ourselves to the military requirement, तो फालतू के दाएं में मत जाओ, मिलिट्री का काम हो जाएगा, हम कर लेंगे काम, ऐसे प्रॉब्ली कर लेंगे। हाँ, तो इसे बस ठीक है, फिर मेरा प्लान इसका मतलब ठीक है, राइट, ओके देर। तो साथ साथ में बात हुआ ही से तू कितनी देर यहाँ ठहर सकेगा? मैं बोला विंटर्स में तो ठहर नहीं सकता हूँ, बिकॉज इतने जितने ट्रुप्स मैं लेके आऊँगा उनको across the line of control winters में मैं नहीं रख सकता, it requires huge logistical effort, इतना है नहीं है। सो कहता तो विंटर्स में वापस चला जाएगा? I said yes देर। तो ठीक है यार, uh, कितनी देर कितना देर तू मेरा बिगाड़ लेगा कुछ uh, करके, हैं, मैं सह लूँगा, मैं अपनी स्टॉकिंग कंप्लीट कर लूँगा, मेरा काम uh, चल जाएगा, राइट। तो कल ही इसमें पॉइंट वही आया कि सिविलियन क्या करेंगे, बट वो लाइक ऐसे डिसमिस हो गया because it's a military war game and a military कहानी रिस्ट्रिक्टेड। बट उसके बाद एक कहानी हुई, हाँ एक चीज़ और आई, he was differing in the mindset. वो कह रहे थे मेरे ये इंट्रूजन तो दे रहा है कि आके बैठ जाएंगे, इसका क्या क्या फ़ायदा होगा। अच्छा, मैंने कहीं पढ़ा है, क्योंकि पढ़ा क्या है जो भी मैं थोड़े से you know दाएं बाएं रीडिंग नॉलेज गेन करते हैं कि पाकिस्तान की इंसर्जेंसी तो वहाँ वैली में ख़त्म हो रही है, यहाँ क्या पता कुछ ज़मीन लेके वो झंडे गाड़ के बोलेंगे हमने फर्स्ट portion of the Indian held Kashmir has been taken, right there. So they may well declare it as their, so that वो यूएन में जो कहानी जिसको कि वो स्कटल कर रहा था बस डिप्लोमेसी को, उसमें उसको थोड़ा सा अहमियत मिल जाएगी।
psychological
कहता नहीं उसका कोई टेंजिबल, उन, उनकी तरफ से वो था उसका कोई टेंजिबल कहानी, हाँ हाँ, कुछ टेंजिबल कहानी बन नहीं रही।
इरेशनल लग रहा है।
कहता है मेरे ख्याल में, एंड मैंने ये भी बोला कि भाई मेरे पास दो रिपोर्टें हैं जो उनके वो भी मान गए थे, रिपोर्टें हैं कि पाँच हज़ार सिविलियन क्लोज में बंदे वेपन्स के साथ बैठे हुए हैं गिलगित में, right, okay there. So he says, plus ये भी रिपोर्टें थी अपनी मिलिट्री टचेस के थ्रू आई हुई देयर, दैट पाँच हज़ार set of alpine clothing Austria वगैरह से पाकिस्तान ने खरीदी है। तो इस चीज़ को दो बाय दो जोड़ते हुए हमने बोला और कहीं नहीं है, पाँच हज़ार बंदे हैं, पाँच हज़ार अल्पाइन क्लोथिंग है, एरिया जो इस्तेमाल होने वाला है ये एरिया है, सियाचिन में तो उनको सक्सेस मिल नहीं रहा because the odds are very few, तो यहीं करेगा इस्तेमाल। सो ही सेज, वो मैं मानता हूँ है, बट मेरे ख्याल में वो आएंगे। तू जैसे कह रहा है कि बैठेंगे यहाँ इंट्रूजन लेके और अपना इंडियन हेल्ड कश्मीर को लिबरेशन दिखाएंगे, नहीं, वो आगे बढ़ेंगे, वैलीज के थ्रू नीचे आ जाएंगे और लद्दाख से होते हुए श्रीनगर वैली में चले जाएंगे, जो रूट इन्होंने कभी इस्तेमाल नहीं किया। मेरे पास भी रोकने के लिए कोई यही हैं जो अभी ट्रुप्स लगे हुए हैं, और जो मेरी डिप्लॉयमेंट है नीचे कश्मीर वैली में वो इतनी स्ट्रांग हो गई है कि अभी वो वहाँ से बंदे इन्फिल्ट्रेट नहीं कर सकता। तो उसको इंसर्जेंसी को पुश देना है, तो यही एक तरीका है इंसर्जेंसी को पुश देने का। आ, मेरे दिमाग में मैं कहना चाहता मैं नहीं बोला कि साहब आपका माइंडसेट आठ नौ साल इंसर्जेंसी में रह के खाली इंसर्जेंसी को ही सोच विचार कर रहे हो आप और अपना आंखें नहीं खोल रहे हो। बट उनका वो था कि भाई इंसर्जेंसी सब कुछ है एंड थोड़ी देर के लिए मैं अभी इलेक्शंस हमने कराई हैं वो फिर इंसर्जेंसी करेगा, तो उसके कारण वो कह रहे थे वो आएंगे, ये पूरे पाँच हज़ार क्लोथिंग इसलिए लिए ये लिए, यहाँ से पाँच हज़ार बंदे डाल देंगे, मेरी इंसर्जेंसी फिर शुरू हो जाएगी, राइट।
वो माइंडसेट बन
ये उनकी अप्रिसिएशन थी। बट इसके काफ़ी बाद में इफेक्ट्स हम बातें करेंगे कि how this affected this counter insurgency mindset of headquarter fifteen corps ने कैसे ऑपरेशंस को अफेक्ट किया करा के, तो ये बाद में हम जब डिस्कस करेंगे तो आएगा। बट नंबर तो इस चीज़ के ऊपर बात करते हुए उन्होंने बोला भाई ठीक है और कुछ नहीं, तूने विंटर्स में चले जाना है वापस, so there so there is no major threat to my, मेरा कोई है नहीं है मेरे उसको, एंड कहानी ख़त्म। बट इसके बाद क्या हुआ कि इमीडिएटली ये सात तारीख अप्रैल थी, सत्रह अप्रैल को एक डेवलपमेंट हुई जो कि वॉर गेम ख़त्म थी, हम अपने कामों में लग गए करके देर। बट वाजपेयी साहब की government became a Caretaker government they lost by one vote.
वो तेरह दिन का जो ड्रामा हुआ था।
Right there तो सत्रह अप्रैल को वो became a caretaker government with the provision that the election will be around September October right उसका क्या इम्प्लीकेशन था क्या था? मेरा काम तो ख़त्म हो गया था। war game ख़त्म हो गई थी। आई नो लॉन्गर मैं परमानेंट तो एफ सी एन ए कमांडर था नहीं। मैं अपने कामों में दाखिल हो गया। मेरे को काम दिया कि भाई अभी आप ये जो नेशनल हाईवे है जो जा रहा है हम्म, इसको आप किसी तरीके से मैक्सिमाइज जो हमने डिस्कस किया था इसको मैक्सिमाइज करो ताकि मैक्सिमम हम इंडक्शन ऑफ लॉजिस्टिक्स कर सकें ताकि हमारा स्टॉकिंग वगैरह पूरी हो जाए। तो इसके अंदर मैंने उनको आई मीन यही किया कि भाई मैं तो I mean infantry brigade commander हूँ। करा के दे ये काम तो रिस्पेक्टिव ब्रिगेड सेक्टरों का है। करा के जिसके जिसके थ्रू जाता है जैसे वन टू वन ब्रिगेड से जा रहा है फिर आगे किसी और का है तो उनकी ज़िम्मेदारी अपनी अपनी करा के देर मैं इस पर माइंड करके डिस्कशन करके एप्लीकेशन ऑफ माइंड करके कुछ ना कुछ बेस्ट तरीका निकाल लेंगे बट काम उनका है मेरे को भी कोई सेक्टर दो। ठीक है ना? ओके देर क्योंकि फायरिंग आप कह रहे हो इतनी हो रही है मैनेज नहीं हो रही। तो उन्होंने बोला अच्छा तेरे को फिर सोच समझ के कि तेरे को द्रास और मशको तेरे को दे देंगे। दैट मीन्स ब्रिगेडियर सुंदर का जो one to one brigade area है उसको डिवाइड कर देंगे। द्रास मशको तुम्हारे पास आ जाएगा और Kargil and up to Chorbatla brigadier Sundar including Batalik Sundar के पास रह जाएगा। बट वो बोला this is dependent on availability of troops troops were मेरी दो बटालियन नीचे से आनी थी। वो कब आएंगी? वो जब पासेस खुलेंगे।
खुलेंगे।
वो खुलने थे मिडिल ऑफ मई के अंदर एंड ऑफ मई में खुलते हैं generally that is the time ठीक है? सो uh, उन्होंने डेट ये मार्क कर दी थी भाई ठीक है मई में जब भी ये होता है तो then we'll change the you know command control.
तो as a so so called acting commander उस सेक्टर में आपके पास कितने ट्रूप्स थे?
उस टाइम तो कुछ नहीं था ना।
उस टाइम पे कुछ
कुछ ही नहीं था। मैं तो खाली फ्लोटिंग हेडक्वार्टर था ना, खाली दिमाग लगाता था बैठ के तो बाबू जैसे मैं अपना पूरे प्लान बना के दिखा के डिस्कशन कर रहा था, प्लस वो कैसे हाईवे मैनेजमेंट भी करना है, ये करना है, क्योंकि वो ठीक है थोड़े से पढ़े लिखे थे, थे, थे वो चीज़ों के they were utilizing me for जो मेरी काबिलियत थी उस टाइम करा के देर, अदरवाइज मेरे पास कुछ नहीं था देर। तो we are waiting for this troops to come down from down के लिए दो बटालियन आनी थी देर। इसकी तैयारी में I staged from Khalsi to Dras so that national highway का, बिकॉज वहीं ज़्यादा इफेक्ट था फायरिंग का, तो वहीं मेरे, मैं, मैं डिप्टी कमांडर भी आ गया, तो हम उसकी मैनेजमेंट कर रहे थे। उन्होंने एक आर्टिलरी की बैटरी, एक लद्दाख स्काउट कंपनी, कुछ ताकि हाईवे का मैनेजमेंट हो सके। सी क्या होता है कि जो होल्डिंग ब्रिगेड है, जैसे वन टू वन था, उसके पास ट्रुप्स इतने ही होते हैं ताकि वो लाइन ऑफ कंट्रोल को गार्ड कर सके।
लाइन ऑफ कंट्रोल और नेशनल हाईवे में जैसे मैंने बोला सात किलोमीटर का फ़र्क था। पीछे के लिए भी आपको पूरी हाईवे को मैनेज करना है। हाईवे में क्या है, रोज़ सुबह को रोड ओपनिंग पार्टी जानी है, माइंस चेक करने हैं, उसके लिए ट्रुप्स चाहिए। वो आई मीन अपने आप नहीं हो जाता ना काम करके देर। तो उसके लिए आप थोड़ा सा ढीलापन करोगे तो क्या होगा, ट्रुप्स को आगे से निकालना पड़ेगा। जहाँ बंदे एक सेक्शन पोस्ट है जैसे उसमें ग्यारह बंदे होते हैं सेक्शन के अंदर, तीन तो वैसे छुट्टी छुट्टी पे रहते हैं जब कुछ होता है, आठ हो गए, आठ में से आप चार निकाल दोगे तो वहाँ तो खाली चार ही बच जाएंगे ना। उन चारों को बर्फ़ के अंदर सवेर से लेके अपना राशन पानी खाना बनाना ये करना वो करना, तो सर्विलेंस और उसके लिए बड़ा लिमिटेड फिर कम हो जाती है, एफिशिएंसी लेवल कम हो जाता है।
एफिशिएंसी लेवल कम है।
वही हो रहा था। तो बेसिकली उनका इरादा था कि भाई ये नेशनल हाईवे सुंदर, आई मीन सुंदर भी बोल रहे थे मेरे से कोई ले ले या फिर हमने बोला कि सेक्टर दो बटालियन और आएंगी, सेक्टर आधा आधा हो जाएगा तो एक बटालियन पीछे रह जाएगी, एक बटालियन आगे डिप्लॉयड रह जाएगी करके, तो ऐसे करके सोच विचार था। तो जैसे ये चल रहा था, सात मई को एक मीटिंग हुई द्रास के अंदर। मैं श्रीनगर में था पिछले तीन चार दिन से, इसी का नेशनल हाईवे का प्लानिंग करके, उनका ब्रिग एडम थे उनके कोर के, उसके साथ मैं हेलीकॉप्टर में आया। हमने वहाँ मीटिंग कर रहे थे, ब्रिगेडियर सुंदर भी जो कारगिल वाले थे उनके साथ भी, वो भी आ गए। तो we were at sixteen grenadiers के मेस में हम बैठे हुए मीटिंग कर रहे थे, जबकि फ़ोन कॉल आई जन बुधवार से कार ले से कि मैं कल सवेर को आठ को आठ मई को आ रहा हूँ Kargil headquarter one two one brigade में, तो ब्रिगेडियर सुंदर और तू भी ब्रिगेडियर देवेंद्र भी मेरे को मिलेंगे। तो ये मेरे को सुंदर ने मैसेज दिया। ये है साथ साथ में मैसेज ये सुंदर ने दिया कि इंट्रूजन शुरू डिटेक्ट हुआ था बटालिक में तीन मई को, कुछ पेट्रोल इन्होंने भेजे थे थ्री पंजाब से, सिक्सटीन ग्रेनेडियर से, कहीं और, और, और से, वो तीनों के अंदर कुछ कुछ एम्बुश हो गया है और सिचुएशन को रिव्यू करने के लिए जनरल बुधवार ने हम दोनों को बुलाया है उसके हेडक्वार्टर में आठ तारीख को। कारगिल पास में ही था, एक घंटा देर। तो इसे ठीक है, तो हमने जो भी नेशनल हाईवे का डिस्कस करना था करके वो चले गए उनके ब्रिगेडम साहब कोर के वापस, और हम अगले दिन कारगिल चले गए। और अगले दिन बुधवार साहब आए तो मीटिंग में उन्होंने बोला यार ये इंट्रूजन हो गया है, अभी इस इंट्रूजन को एविक्ट करना है। खाली उस टाइम इंट्रूजन डिटेक्ट हुआ था खाली बटालिक में, और कहीं हो रहा था बट किसी को पता नहीं था और डिटेक्ट नहीं हुआ था। तो उसके मुताबिक हम एक्ट कर रहे थे। तो He said that भाई या तो उसको जल्दी करें, जो कहानी है कि भाई द्रास मुझको तू ले ले और ब्रिगेडियर सुंदर Kargil और बटालिक ले लें एंड फिर इनको डील करने दो। मैंने बोला यार अभी तक तो मेरे पास भी ट्रुप्स नहीं आए, प्लस ये जो सा सेक्टर को ये ये वेल सेटल्ड है, इसके पास sitting in Kargil communications, he knows every post, he knows, he has got communications from his headquarter. मैं द्रास में हेडक्वार्टर सेट करते करते मेरे को महीना लग जाएगा, कम्युनिकेशन डेवलप करनी पड़ेंगी, सब कुछ करना पड़ेगा, ठीक है ना। तो ये डजेंट मेक सेंस। प्लस मैं रिजर्व ब्रिगेड काउंटर हूँ, मेरा काम ये है कि इंट्रूजन हो जाए तो उसको एविक्ट करना या फिर क्रॉस जाना या कुछ करना, तो बेस्ट है कि आप मेरे को ट्रुप्स दो, पर मैं बटालिक के इंट्रूजन आप मेरे को दे दो। कहते ठीक है, गुड आइडिया। तो उन्होंने होल्ड ऑन किया, मेरे ख्याल कोर्ट से बात किया होगा, उन्होंने बोला ठीक है, within one hour I got the this thing, you move to Batalik and troops will follow. Means जैसे होता है, ठीक है।
How many troops?
हैं? ये कुछ नहीं, कुछ नहीं प्रॉमिस ना, डिपेंडिंग ऑन द तू चल, तू you take control of the sector and as in, because उन्होंने ये वेरी क्लियरली बोला कि ट्रुप्स है नहीं है, ट्रुप्स मैं दायमा से इकट्ठे करूँगा, ट्रुप्स तो किसी किसी के पास भी इतना रिजर्व नहीं होता, तो मैं बोला दायमा से इकट्ठे करूँगा करा के दे। उस टाइम एट डिवीजन भी नहीं आई थी, एट डिवीजन भी नहीं आई थी, this I am talking about now eighth में, right, because tolling only on the तीन दिन के बाद ग्यारह मई को टोलिंग डिटेक्ट हुआ, अठारह मई को जाके और जगह पे सब तक सब जगह पता चल गया कि भाई दुश्मन बैठा हुआ है। तब जाके उन्होंने एट डिवीजन का फिफ्टी सिक्स ब्रिगेड को अंडर अमरॉल उसको पुश किया ऊपर द्रास में, राइट।
द्रास।
इतनी देर मैं आठ मई को गया था, मैंने दो दिन अपना हेलीकॉप्टर में रेकी की। पहले दिन मैं गया तो वहाँ तो कुछ भी नहीं था, बटालिक सेक्टर पच्चीस किलोमीटर बाय <clears throat> पंद्रह किलोमीटर इंडस तक डेप्थ में इतना सेक्टर बनता है। उसमें चार रिज लाइन जैसे जैसे नकल होते हैं ना, ऐसे करके हैं करा के देर। सो ये इंडस रिवर चल रहा है, ये ऊपर लाइन ऑफ वो वाटर शेड है और ये रिज लाइन्स हैं। इसमें वैली में एक बार ही घुस जाओ वैली के अंदर आपको कम से कम तीन दिन चार दिन लगते हैं वापस आने में। तो it was a command control nightmare. That means जब तक आपके पास कम्युनिकेशन सेट नहीं है, आपकी आगे you know these four valleys are well covered, आप इनको मैनेज नहीं कर सकते थे। पर ट्रुप्स ही नहीं थे, ये जो एम्बुश हुए थे उनको भी रिकवर करना मुश्किल हो रहा था। तो मैं पहले गया थ्री पंजाब के पास, जो कि बटालिक में थी, उनके हेडक्वार्टर के पास, जो कि वन टू वन ब्रिगेड का बटालियन था जिनकी ज़िम्मेदारी ये थी बट एरिया अनऑक्यूपाइड था। तो उनके पास जाके मैंने मैं रात को उनके पास ठहरा, उससे जितना ज्ञान मैं ले सकता था लिया। एंड अगले दिन हेलीकॉप्टर में मैं रेकी के लिए चला गया। बट क्योंकि फायरिंग हो चुकी थी, इंट्रूडर्स की खबर थी, तो थोड़ा सा मेरे को इंडस के साथ साथ ही रहना पड़ा और करके I mean रिवर शुरू के साथ साथ ही रहना पड़ा। एंड उधर ही जाके मैंने अपनी, सॉरी इंडस के साथ वहाँ जाके मैंने अपनी रेकी वगैरह कंप्लीट की। और जैसे मैं वापस आया तकरीबन दो ढाई बजे,
ग्यारह तारीख की बात है, ग्यारह मई, नौ नौ मई।
ये नौ की, नौ तारीख की, नौ तारीख, नौ मई को जैसे आया तो हेलीकॉप्टर ने, क्योंकि मैं भी पुराना पुराना आर्मी एविएशन का हूँ तो इतना था कोई स्विच ऑफ वगैरह नहीं करता था। देर मैंने बोला सर, मैं बोला तुम जाओ, मेरे को बस खाली टच डाउन कराओ तुम जाओ, मैं अपने तुम्हारा दरवाज़ा बंद कर दूंगा, तुम जाओ। करा के देर तो उसका हेलीकॉप्टर बंद किया, वो थम्स अप दिया, वो चला गया। एंड जैसे मैंने किया तो बंदा भागा आया, मेरा हाथ पकड़ के, सर जल्दी करिए। मैं क्या हो गया? कहता sir we are under shelling. There वो मेरे को ले गया एक बंकर के अंदर। एंड उसके बंकर, जैसे मैंने बोला ये कमरे का साइज़ है, इतना वाला साइज़ होगा, उसके अंदर चालीस फैमिलीज भी बैठी हुई और बटालियन हेडक्वार्टर के सीओ वगैरह सारे बैठे हुए, राइट। एंड क्या था कि पाकिस्तान ने जब as part of this infiltration attempt एक ऑब्जर्वेशन पोस्ट ऑफिसर आर्टिलरी वाले को कहीं स्नीक इन किया हुआ था, एंड जो एक आर्टिलरी गन के साथ इनके बटालियन हेडक्वार्टर को टारगेट कर रहा था। पर उसमें क्या कहते हैं कि आर्टिलरी वाले के जो गन होती है वो एकदम पिन पॉइंट एक्यूरेट नहीं होती, जैसे राइफल की गोली होती है वो छोटे एरिया में आके लग जाती है निशान एकदम पिन पॉइंट। आर्टिलरी का गोला आप यहाँ पॉइंट करोगे वो कभी गिरेगा, डिपेंड करता है रेंज के ऊपर, पचास मीटर ऊपर, कभी गिरेगा पचास मीटर नीचे। तो ऐसे करके वो उसको करी जा रहा था करके। And luckily nothing was going falling on the bunker itself, because bunker जितना भी स्ट्रॉन्ग बनाया वो मेरे को लग नहीं रहा था कि वो सह सकेगा, because direct hit there. Luckily उनके पास बॉफर्स जैसी हाई एंगल फायरिंग करने नहीं थी, उनके पास फ्लैट ट्रेजेक्ट्री थी, तो उसके कारण भी वो एक ही गन को कहीं घुमा फिरा के अच्छी पोजीशन में लेके आए थे पहाड़ी पर चढ़ा के, जहाँ से वो इससे एक गन से ही खाली उसने बना के स्पेशली तैयार करके वो, बिकॉज बटालियन हेडक्वार्टर की खबर तो उनके पास पहले थी, एंड बटालियन हेडक्वार्टर जैसे मतलब कि कोई इतनी फायरिंग नहीं होती थी, तो उन्होंने वो आस्ते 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 पूरा शेड बन गया, वो बन गया, तो एक किस्म का हाफ पीस टाइम बना हुआ था।
काम चलाओ बंकर बना रखा।
हाँ, तो वो जो नीचे होना चाहिए था ज़्यादा, बट वो काफ़ी ऊपर भी था।
तो वहाँ पे तो फैमिलीज भी थी।
हाँ, वो अभी बिकॉज ये हुआ जब मैं अंदर गया तो मैं फैमिली देखी, तो वो क्योंकि अभी समर सीजन शुरू होने वाला था, तो सेट सिस्टम था कि समर के अंदर फैमिलीज आ जाती थी, बच्चे भी आ जाते थे, एक महीना कुछ ठहर के वो चले जाते थे। तो फैमिलीज भी आई हुई थी, तीन चार दिन पहले ही आई थी।
सोल्जर्स की।
सोल्जर्स की नहीं, ऑफिसर्स की, ऑफिसर्स वगैरह की फैमिलीज की, की उनकी फैमिलीज आई हुई थी। अच्छा, अभी सब वो बैठे हुए थे। ये चलता गया and it was very unnerving, helpless. आप बैठे हुए हो, एक तो, तो आप गेस्ट हो, आप ज़्यादा इंटरफेयर उनके काम के अंदर नहीं बोल सकते बिकॉज जो हुकूमत है वहाँ की उसका वो सब सी ओ साहब का है और वो दूसरे ब्रिगेड का है, तुम्हारे ब्रिगेड का नहीं है, ठीक है ना। तो आप तू तो मैं मैं करके उनको नहीं हुक्म दे सकते फालतू का। तो आप बैठे हो चुप करके। तो एनीवे फायरिंग जैसे शाम को छः बजे अंधेरा होना शुरू हुआ, फायरिंग रुक गई। जैसे फायरिंग रुकी, बाहर आए तो उनका क्वार्टर मास्टर स्टोर को आग लगा हुआ, दो तीन और चीज़ों को आग लगी हुई कर कर आके। तो उनकी जो सी ओ साहब थे कर्नल बख्शी, उसने बड़े quickly some quick orders, he must have thought over them, गाड़ियाँ लगी रेडी हुई दस पंद्रह मिनट के अंदर ही। फैमिलीज़ को दिया अपना सामान उठाओ, एक जे सी ओ साहब दिया रातों रात मूव टू ले एंड बोला इनको आगे अगली फ़्लाइट में ले से दिल्ली भेज देना और उसके बाद अपना सब रास्ता ढूंढेंगे। तो उनको कर दिया और हेडक्वार्टर को ऑर्डर दे दिया, आप यहाँ से अभी शिफ्ट करोगे, साथ में ज़्यादा दूर नहीं, तकरीबन पाँच सौ सात सौ मीटर, बट एक री एंट्रेंट था जैसे कि नाले अंदर जाता है पहाड़ के अंदर, उसके अंदर जाके आड़ लेके आप कर लो ताकि आर्टिलरी शेल उसके अंदर मैंने भी थोड़ा सा अपना राय दिया, क्योंकि मैं मैं भी आर्टिलरी का हूँ देर, कि भाई यहाँ से ऐसे आएगा तो जिस तरीके से फायरिंग हुई है ऐसे ऐसे हुई है तो आप बचोगे, वहाँ कोई दिक्कत नहीं होएगी। तो वो करके वहाँ हम मैंने भी शिफ्ट हो गया, मेरे को भी एक तंबू मिल गया वहाँ करा के देर शिफ्ट हो गए। तो ये एक्शन कंप्लीट हो गया। उसके बाद I continued in my own task and the recovery of the patrols. अगले दिन नौ मई को मेरे को खबर मिली कि दो बटालियन मेरे को रिलीज़ हुई हैं।
दस को।
नौ शाम को ये हुई है तो नौ शाम को मैसेज आ गया कि आपको दो बटालियन रिलीज़ हो रही हैं। कौन सी बटालियन नहीं है ये? सियाचिन से आ रही हैं और जा रही हैं अपनी न्यू लोकेशन पे। तो उसमें क्या होता है कि बटालियन जब जाती है सियाचिन में काम करके, वन थर्ड पोर्शन जाता है छुट्टी पे, वन थर्ड पोर्शन एक तीसरा हिस्सा जाता है अपनी नई लोकेशन को टेक ओवर करने के लिए, की एलिमेंट्स वहाँ जाते हैं सारे, ताकि उन नई जगह लेनी पड़ती है। वहाँ हज़ार प्रॉब्लम होते हैं, कोई ऑपरेशनल रोल भी होता है, एडमिनिस्ट्रेशन है, बिल्डिंग्स टेक ओवर करनी है, सब कुछ करनी है, एडवांस पार्टी जो कहते हैं सर, करा के।
एडवांस पार्टी।
तो उसके लिए गई हुई थी। बटालियन कौन थी? वन एलेवन जी आर और ट्वेल्व जैकल आई। अच्छा, वन एलेवन जी आर के सी ओ साहब ने पहले से ही जाना था आर्मी छोड़ के, पर वो पक्का पुराने टाइप का सोल्जर था, कहता ना सियाचिन टेन्योर ख़त्म करके हैं कोई नहीं तो मेरे को बोलेगा तू यू नो बुद्धिल है। तो उसने अपना सियाचिन टेन्योर ख़त्म करके उसके बाद वो निकल गया था। टू आई सी गया हुआ था दिल्ली, ऐसे जैसे लीव पार्टी में थोड़ा सा। तो 299 पीपल लैंडेड अप ऑन ग्यारह मई को Batalik सेक्टर में। दो दिन उनको लगे वो स्टेज करते हुए, ले से। एंड आके रुतेला था मेजर रुतेला एंड मनोज पांडे उस time there. Rutela was also I think a lieutenant but वो बरसाती रैंक मेजर का लगाया हुआ था देर। तो करके तो कहता सर मैं 299 मेरी स्ट्रेंथ है, मेरे पास कोई बड़े हथियार नहीं है, कोई सिग्नल इक्विपमेंट नहीं है, क्लोथिंग सारी हैंड ओवर कर दी है, बिकॉज सब कुछ वो दूसरे ट्रुप्स को जो नए आए हैं उनको हैंड ओवर करके, ये तो अपने रास्ते में हवाई जहाज़ पकड़ने के लिए बैठे हुए थे लेह में, राइट। तो इनके पास कुछ था नहीं, तो करके हम आ गए हैं। तो मैं हमारे लिए आदेश, तो मैं मेरे को भी यू नो अभी क्या करो, सिचुएशन ये है। बट मैंने बोला यार ये याल्डोर नाला में से आप अंदर जाइए, जो धार से शुरू होता था करके, and continue moving till you establish contact with the enemy. That mean जो इंट्रूडर्स हैं जहाँ हैं, या फिर हमारे पेट्रोल्स हैं जिनको एम्बुश हुआ है उनके साथ, एंड जहाँ आपको कॉन्टैक्ट मिलेगा वहाँ आप उसको आ, उसके सामने फिर आपने अपना अपना एक किस्म का फर्म बेस बनाना है।
मोर्चा बना देना।
करके उसके बाद फिर आगे जैसे आदेश में देखते हैं, एक, एक आधा दिन और देख के कितने कमज़ोर हैं कितने स्ट्रांग हैं, फिर हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है ना। ओके। क्योंकि मेरे को डर ये था कि जैसे मैंने बोला ना ये फीचर्स हैं करा के, ये जो फिंगर्स आ रही हैं they were resting on the Indus and the road. खाली पचास मीटर का ये कुणाल जी ने देखा हुआ है कि ये खाली पचास मीटर भी नहीं होगा, इतनी चौड़ाई खाली स्ट्रिप है ऑल अलोंग। उसके बाद ये रिज लाइन शुरू हो जाती है, एंड रिज लाइन्स के ऊपर मेरा डर ये था कि दुश्मन जो कि इतना आ गया है, बारह किलोमीटर आ गया है, तीन किलोमीटर और ही आगे आ जाता लाइन ऑफ कंट्रोल से, उसने आके इंडस रिवर के ऊपर बैठ जाना था, फिर तो हमको अंदर घुसने का मौका ही ख़त्म हो जाना।
ऑक्यूपेशन हो गया फिर तो।
हाँ, फिर हम हमारे ख़त्म हो जाना था। बट बाद में मेरे को समझ आई कि उनकी तरफ से भी लिमिटेशन था, उनका भी प्लान इतना दस बारह किलोमीटर आने का नहीं था, उनका प्लान था खाली मुश्किल से चार चार पाँच पाँच किलोमीटर आने का, depending on the area depth में, एंड शैलो इंट्रूजन करने का, क्योंकि उनके पास भी लिमिटेड स्ट्रेंथ, जैसे मैं बोला बड़ा मुश्किल है कि वाटर शेड के ऊपर, लाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर लॉजिस्टिक्स चाहिए थी। और ये सारा ऑपरेशन पाकिस्तान ने लॉन्च किया था बिना किसी नेशनल सपोर्ट के।
और को बताया।
लेकिन अगर सर जैसे आप कह रहे हो कि वहाँ पे आके बैठ जाते हैं इंडस पे, तो अगर ये मान लीजिए पूरा ये सबका एक प्लान्ड तरीके से होता, इंक्लूडिंग प्राइम मिनिस्टर भी इन्वॉल्व होते, पूरी आर्मी इन्वॉल्व होती रादर देन सम जनरल्स, तो क्या ये एक बहुत मतलब एक हाइपोथेटिकल है कि अभी भी हो सकता है जो कि उसमें कितना बड़ा चैलेंज होता फिर हमारे लिए?
वो चैलेंज बहुत बड़ा बन जाना था सपोजिंग इनके पास रिसोर्सेज काफ़ी होते तो। बट उसके दो प्रोज एंड कॉन्स हैं, एंड ये बाद में भी आएगा हमारी डिस्कशन में, क्योंकि हमारे जो इंटेलिजेंस एजेंसीज थी और वो थी, वो देख रही थी अंदर कि कितनी प्रिपरेशन है।
राइट क्योंकि कृष्ण जनरल कृष्ण पाल जो 15 कोर कमांडर थे वो बड़ी देर तक उन्होंने 15 जून तक जब तक कि टोलोलिंग कैप्चर नहीं हुआ वो मानने को तैयार नहीं थे कि ये मिलिटेंट नहीं है। क्योंकि उनका कहना था कि मेरे पास कोई इंडिकेशन नहीं है मेरे पास जो खबरें आ रही हैं इंटेलिजेंस सॉरी रॉ से या वहाँ से या और इंटेलिजेंस सोर्सेज से कोई उसमें तैयारी इतनी एफ सी एन ए में कोई तैयारी इतनी है ही नहीं है। एंड बिना तैयारी के कोई हवा में तो ऐसे इतने फोर्स लेवल तो नहीं चढ़ा सकते ना। आफ्टर ऑल आपने इतने ट्रुप्स लाइन ऑफ कंट्रोल के अक्रॉस रखने हैं राइट यहाँ भी रखने हैं और उसमें द्रास सेक्टर में भी रखने हैं और वहाँ भी रखने हैं।
तो दो रॉन्ग असेसमेंट थे। एक तो ये कि एक एक इतना हमको लेवल नहीं पता था कि कितनी जगह पे घुस रहे हैं ये लोग। हमने सोचा बटालिक में है, फिर सोचा टोलोलिंग में है, लेकिन पूरा एक्सटेंट नहीं पता था इनिशियली। और उसके बाद फिर ये भी नहीं पता था कि कितने लोग आ गए हैं, ट्रूप लेवल ये कितना है और
इसी पे तो पूरा अप्रिसिएशन
सर इस सर हाँ वही अभी क्या कहानी की है सारी डिसेप्शन इसी में थी कि उन्होंने ये कॉन्ट्रडिक्शन हमारे कमांडर्स के माइंड में डाल दी।
वो कौन थे।
एक तो प्रिपरेशन कुछ नहीं दिखाई दी कि वह अंदर कोई प्रिपरेशन हो ही नहीं रही है, पर क्या है ये प्रिपरेशन उन्होंने बड़े सालों से करके रखी थी। उनके पास एक नॉर्दर्न लाइट इन्फेंट्री थी जो कि उनके दूसरे बॉर्डर के तरफ डिप्लॉयड थी, उसको ले आए थे इधर। ये सारा प्लान ऐसे बना था ताकि कोई इंडिकेशन नहीं होगी। तो पर एंड एग्जीक्यूट ऐसे हुआ था कि हमारे कमांडर सोचते रहे कि भाई ये तो कुछ हो ही नहीं रहा है, और जब हो रहा है there was a gap between जो कि हम रिपोर्ट कर रहे थे ऑन द ग्राउंड और जो हमारे इंफॉर्मेशन और इंटेलिजेंस अवेलेबल थी हमारे हायर हेडक्वार्टर के पास, वो कह रहे हैं ऐसी कोई इंडिकेशन ही नहीं है। तभी ये जो उनसे बाद में हम आएंगे इसके ऊपर कि काफ़ी उन्होंने अटैक्स बोला नहीं नहीं जाओ कुछ नहीं है उधर, पर जब गए तो कैजुअलिटीज़ हुई हैं।
And they were very professional soldiers of Pakistan Army, not terrorist.
It was Northern Light Infantry in in civilian clothes officered by the special services group, जो उनके स्पेशल फोर्सेस वाले ऑफिसर्स हैं, सारे ऑफिसर्स उनके दिए हुए थे।
इनको तो मैंने बाद में सबको इंटरव्यू किया ना, तो जब हमने भी सारा इसका लेके टेलीविज़न पे डाल दिया, उसके बाद पाकिस्तान नहीं बोल पाया ना कि ये हमारे नहीं है। वो, वो इंटरव्यू मैंने किए थे जो इन्होंने कैप्चर किए थे आठ प्रिजनर्स, और उसकी भी बड़ी लंबी चौड़ी, वो तो यूट्यूब पे हैं सारे इंटरव्यूज़ वगैरह। और वहाँ पे एक बारी वो बोलने लग गए, फिर तो पूरी कहानी निकलने लग गई ना कि मैंने उनको एक चीज़ बोली थी, उनको बोला गया था कि मैं रेड क्रॉस से आ रहा हूँ।
अच्छा।
मैंने कहा मैं रेड क्रॉस से नहीं हूँ, मैं मैं इंडिपेंडेंट फिल्म मेकर हूँ, मैं आपको एक चीज़ बोल रहा हूँ, जो आप मुझे बताना चाहते हो बता दो, हम उसको फिल्म कर रहे हैं। आपके, आपका मुल्क आपको कह रहे हैं ये हमारे नहीं है, हम आपको ये गारंटी देते हैं, आप हमसे सच बोलना हमको, हम आपको उसको टीवी पर डाल देंगे, वो फिर आपको वापस ले, ले, ले लेंगे। उस, एक बारी वो शुरू हो गए, उनको बंद करना मुश्किल हो गया।
हमारा कंपनी कमांडर रशीद खान था, वो हमको इधर से इधर ले गया, हमको इधर स्नो बूट मिले, हमको ये, तो वो पूरी की पूरी कहानी निकलने लग गई। उसमें थोड़े फनी मोमेंट्स भी थे। एक इनायत अली था सर, वो तो अगले दिन रिटायर हो रहा था <laughs> और उसको ये पीछे पड़े हुए थे। मेरे को घड़ी घड़ी कह रहा है कुणाल साहब मेरी वो उर्दू में क्या कहते हैं बीबी को, मैं उसकी उसको ये ना बोल दे कि वो मर गया है, उसको दफना दिया है, उसकी किसी और से ना शादी हो जाए। <laughs> तो ये सब यू नो। पर ये जो इंट्रूजन हुआ था एनएलआई का, एनएलआई ट्रूप्स उनके जैसे हमारे लद्दाख स्काउट्स थे उनके एनएलआई और बहुत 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 बढ़िया सिपाही हैं वो।
बड़े टफ थे, बहुत टफ थे,
I mean they are very very good यार।
बड़े टफ थे, लोकल एरिया के थे, वहाँ के गिलगिट के थे, तो प्लस उनको ऑफिसर्स दे दिए स्पेशल फोर्सेस वाले, स्पेशल सर्विसेज ग्रुप वाले, तो अच्छा कॉम्बिनेशन बन गया था। पर क्या हुआ कि थोड़ी ये जब आके बैठ गए, इनकी तरफ से भी टैक्टिकली, जैसे बाद में कहा जाता है, it was a tactically brilliant operation but strategically it was a disaster कि इसका क्या अंत होगा वो ये उन्होंने सोचा नहीं।
ये नहीं उन्होंने
उन्होंने समझा हम एक बार ऊपर बैठ गए, जैसे सियाचिन में हम बैठ गए हैं तो आई मीन हिंदुस्तान कुछ नहीं करेगा। वो उनकी कैलकुलेशन गलत हो गई कि इंडियन आर्मी ने जो ऐसे रिस्पॉन्स किया वो उन्होंने एंटिसिपेट नहीं किया।
नहीं, उन्होंने क्या सोचा था?
उन्होंने सोचा था पकड़ के बैठ के ये लोग कुछ नेगोशिएट करेंगे, कुछ करेंगे, बातचीत करेंगे, इतनी देर एक और विंटर आ जाएगा, उसके बाद देखेंगे क्या होगा।
एक चीज़ बताओ सर, ये जो पाकिस्तानी एसएसजी वाले जो इनके स्पेशल ऑफिसर्स थे, इन्होंने ओवररीच किया क्या? क्योंकि आप कह रहे थे पहले चार पाँच किलोमीटर आना चाहते थे, इन्होंने क्या in the exuberance and not finding any opposition ये थोड़ा आगे नहीं आ गए?
सर वही जो मेरे को भी इसमें एक दो चीज़ें और मैं आऊँगा कि इन्होंने क्या किया कि शुरू में इन्होंने जो रेकी की हुई थी, एंड ये रेकी एक साल की नहीं है, ये रेकी काफ़ी सालों से इन्होंने करके अपने गुफा बना रखी थी।
ये काफ़ी
वो गुफा क्या, वो रेकी कर ली बोल्डर में, कहाँ जगह है, यहाँ रह सकते हैं, वहाँ रह सकते हैं, लेआउट, वो सारा काम उन्होंने पहले से कर रखा था। आके चले जाते थे, आके चले जाते थे, बिकॉज कोई अनऑक्यूपाइड एरियाज में कोई आना जाना कोई सिस्टम तो है नहीं करा के दे, तो इन्होंने होमवर्क करके रखा था। पर एक बारी जब वो आ गए इतना, उस पर तो उन्होंने बोला हाँ हम पहुँच गए अपने जहाँ पहुँचना है। उसके बाद आगे खाली देखा, चलो जी थोड़ा सा आगे चल पड़ते हैं। वो एक किस्म की हमारे लिए फ़ायदा भी हो गया, क्योंकि बाद में जब मैंने इनकी कमज़ोरियाँ निकाली, हम लोग जैसे वेलकम टू इट, हम नीचे नालों से जाके उनके पीछे लाइन ऑफ कंट्रोल तक पहुँच गए थे। तो फिर उस उसके अंदर इनके अंदर कमज़ोरियाँ आनी शुरू हो गई, बिकॉज ये स्ट्रेच आउट हो गए, बिकॉज ओरिजिनल ट्रुप प्लानिंग इतनी थी।
तो जहाँ इनको बैठना था आप फिर उनके पीछे वहीं से उनका
सर हमने क्या किया, जैसे मैंने बोला ना ये रिज लाइन है, रिज लाइन के नीचे रिवर्स जा रहे हैं। हमने क्या किया कि ये पहाड़ियाँ भी ऊंची थी, साढ़े तीन हज़ार फुट ऊंची पहाड़ी थी, राइट। उनके लिए भी from from the base, from the river, from the river.
साढ़े तीन हजार from the base which is already, जो वैसे ही ग्यारह हजार है।
हाँ हाँ राइट। अच्छा, हमारे भी जो हम जब बड़े कुछ शुरू में अटैक ये किया वो किया, हम भी देखें कि रोज़ हम अटैक करने के लिए हम जब जाते थे, बट रात को साढ़े तीन हज़ार फायर एंड मूव करते हुए फायर आए, ये वो सवेर को रोशनी हो जाती है, हम कहीं ना कहीं बीच में अटक जाते थे और फिर वापस आना पड़ता था, राइट। बिकॉज हमारे पास भी इतने रिसोर्सेज नहीं थे कि वहाँ बीच में कहीं फर्म बेस बना लें, इतने रिसोर्सेज नहीं, बिकॉज ऑलरेडी हम मैन पैक पे थे। तो
और ये सारे मतलब चोटियों पे जाके बैठ गए।
ये सब पाकिस्तान की साइड से जो वाटरशेड है वो एक ऊँची पहाड़ी है, एक लाइन है, वहाँ से पहाड़ियाँ नीचे आ रही थी, हमारी तरफ आ रही थी।
हाँ। नीचे आ रही, ठीक है।
तो उसमें वो आगे आते गए, दस किलोमीटर उनका मेरे ख्याल ओरिजिनल प्लान था, है, बट वो आए बारह या तेरह किलोमीटर और तीन किलोमीटर और आ जाते तो उन्होंने इंडस रिवर के ऊपर आके ऐसे देखना था इंडस रिवर, हम नीचे अपनी आर्टिलरी भी लगाने शुरू करते, हेडक्वार्टर बैठे ये करके दे, राइट।
हाँ।
आए थे एक दो बारी न्यूसेंस पार्टी आई थी उनकी करा के, बट उसके ऊपर लकली वो जो हमारे आर्टिलरी गन थी उसने सीधा लेके पूछा उन्होंने, मतलब करो डायरेक्ट, उन्होंने वहाँ से ठा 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 उसके ऊपर फायर करने शुरू कर दिया, एयरबस यूज़ करना शुरू कर दिया, वापस चले गए करा के देर। तो वही खाली एक हमारी डायरेक्ट फायरिंग हुई थी आर्टिलरी की उस एरिया में, बट अदरवाइज उन्होंने फिर आगे हिम्मत नहीं की बिकॉज वो लोग भी काफ़ी स्ट्रेच थे। पहाड़ के ऊपर भी बारह किलोमीटर पंद्रह किलोमीटर काफ़ी हो जाता है आना जाना, तो उनको उनको ये था कि भाई, तो प्लस एक और प्रॉब्लम था कि these were all J C O levels and like दिमाग आई मीन ऑफिसरशिप नहीं थी। एंड ये जो ऑफिसर्स दिए थे एस एस जी वाले, ये ऑफिसर्स भी दिए थे यंगस्टर्स, इनमें इनमें नहीं, इनमें कोई कोहेरेंट कमांडर
एक्सपीरियंस
नहीं था, तो every
नहीं था। So the plan was only made limited, जिसके अंदर इनके पास फ्लेक्सिबिलिटी नहीं थी कि इसको अब मॉडिफाई कर लो, एडिशनल एडिशनल रिसोर्सेज आ जाएंगे, है ही नहीं थे इनके पास।
ओरिजिनल प्लान से स्टिक ही नहीं किए ना वो।
इनके पास सप्लीमेंट्री और एडिशनल प्लान्स थे नहीं।
एग्यूबरेंस भी तो हो जाता ना यंग ऑफिसर्स का।
सो टैक्टिकली ब्रिलियंट उस टाइम कर दिया इन्होंने, सब कुछ कर लिया, सरप्राइज हो गया, बट उसके लिए सपोर्ट नहीं था। एंड मुशर्रफ ने भी क्या किया, जब प्लान किया है इसने किसी को सपोर्ट में लिया नहीं है। तो समझो मुशर्रफ भी एडिशनल करना चाहता तो उसके लिए then he had to take approval of everybody. Chief है तब भी ना एटलीस्ट फिर पता चल जाता सबका भाई ये मैं मूव एक डिवीजन और मूव कर रहा हूँ, है, वो बिना अपने प्राइम मिनिस्टर की अप्रूवल से नहीं कर सकता था, ठीक है। तो वो प्रॉब्लम हो जाते, पर क्योंकि ये प्लान लिमिटेड था उसके अंदर इनकी कमजोरियां भी आ गई। ये जो बटालियन रिलीज़ हुई थी ये आई तो इसको बोला भाई अल्टर तक आप इंडक्ट करो और इनको जहाँ भी दुश्मन आपको मिलता है, क्योंकि खबर तो हमारे पास थी नहीं कहाँ है, किधर है, कौन सी ट्रुप डिस्ट्रीब्यूशन है, कोई अभी तक कोई एक्सटेंट पता नहीं, खाली इतनी रिपोर्ट आई थी शुरू में कि कुछ मिलिटेंट्स देखे गए हैं काली ड्रेस में, उनके पास हथियार हैं, उन्होंने फायरिंग की है, हमारे पेट्रोल्स को एम्बुश कर दिया। जो पेट्रोल्स गए थे वो एम्बुश हो गए थे, उनसे भी कोई खबर आई नहीं थी बिकॉज उस एरिया में कोई कम्युनिकेशंस थी नहीं और एक पहाड़ी से दूसरी पहाड़ी में कम्युनिकेशन हो नहीं सकता था क्योंकि हमारे पास जो रेडियो सेट्स होते हैं बेसिकली बटालियन लेवल पे ये वी एच एफ कहते हैं, वेरी हाई फ्रीक्वेंसी, ये डायरेक्ट लाइन ऑफ साइट पे चलते हैं। पहाड़ आ जाए तो बीच में ये कम्युनिकेशन ख़त्म हो जाता है, पहाड़ पे चढ़ना पड़ता है, फिर नीचे जाके कम्युनिकेशन हो सकती है।
उड़ गया,
आज तो कर सकते हैं।
नहीं, उसमें सर हैं ये एच एफ सेट्स हैं जो आजकल आते हैं। उस टाइम भी कुछ आ गए थे थोड़े से H F sets there, but H F set का होता था कि हर सेट को ट्यून करना पड़ता था। ये प्री ट्यून्ड होते हैं, इनको जैसे आप टक cut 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 set कर सकते हो। तो ऐसे ऐसी लिमिटेशंस सभी की थी तो करा के देर। तो जो लाइन ले करनी पड़ती है वही एक तरीका था। बट वो जैसे मैंने बोला अभी तो क्या तारीख थी, नौ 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 तारीख थी, तो जब तक सॉरी ग्यारह तारीख थी, तो अभी तक जब तक लाइनें ले करनी है उसके लिए रिसोर्सेज चाहिए, केबल चाहिए, वो चाहिए, किसके साथ कनेक्शन, वो सब ढांचा लगते लगते बीस पच्चीस दिन लगने थे करा के दे। तो एनीवे उस हमने सिस्टम अपना शुरू कर दिया। पर हमारा दूसरा प्रॉब्लम आया कि जिस वैली में हम किसी को ट्रुप्स को भेजते थे, ट्रुप्स मिल रहे थे टुकड़े वाइज। ये नहीं कि भाई आज पूरी टोली एक पूरी बटालियन आई है, जैसे ये बटालियन आई है, अब ये बटालियन वन इलेवन जी आर आई थी, तो जैसे इसकी एडवांस पार्टी गई हुई है उधर लखनऊ, इसकी सच्ची पुणे गई थी, पुणे, और इसकी वो क्या बोलते हैं लीव पार्टी गई हुई है नेपाल। जब तक वो वापस आएँ, वो आएँ, ये सब बीस दिन लग ही जाते हैं, बिकॉज उनको पहुंचना है, जितनी जल्दी पहुंचेंगे चंडीगढ़ पहुंचेंगे या दिल्ली पहुंचेंगे, वहाँ से फिर हवाई जहाज़ मिलने हैं, हवाई जहाज़ में वहाँ से करते करते यहाँ पहुँचेंगे, तो ये सब टाइम लगता है, प्लस इनके लिए इक्विपमेंट का कर कर आके। सो ये सब हमारे सामने में आ गया कि भाई ये तो लगेगा। बट इसके साथ साथ में हमने अपने प्लान्स बनाने शुरू कर दिए। तो हमने पहले बोला कि इंट्रूजन को कंटेन करो। कंटेन का मतलब कि उसको दुश्मन का एक्सटेंट पता करो कहाँ कहाँ है, उसको सामना करो ताकि ये रिवर तक ना पहुँच सके।
बिकॉज यू वर थिंकिंग कि ये तो यहीं है।
वो मेरा बहुत बड़ा डर था, वहाँ पहुँच गया तो ख़त्म था, फिर मेरा तो अपने हेडक्वार्टर ही ख़त्म हो जाना था और सब कुछ करने को ख़त्म हो जानी थी देर। सो हमने क्या किया कि उसको पहले एक्सटेंड उसको करने, पर उसके लिए करने के लिए भी जिस मैं टुकड़ी को भेजता था वो टुकड़ी जैसे लद्दाख से उसकी कंपनी आई, जैसे मैं कुणाल साहब ने बतलाया, हमने ऑपरेशन ये जब हो गया शुरू तो क्या हुआ कि थ्री डिवीज़न को बोला कि आप ऑपरेशन कंडक्ट करो बटालिक सेक्टर का, कारगिल और बटालिक सेक्टर आपके नीचे लड़ाई लड़ेगा और सब सेक्टर हनीफ भी, जो कि बाद में नाम दिया है जो सियाचिन ब्रिगेड, और द्रास और मश्को करेंगे एट डिवीज़न के लिए। ये डिसीजन अभी नहीं, ये डिसीजन जाके तकरीबन तीस मई के आसपास जाके डिसाइड हुआ, जबकि एट डिवीज़न आ गया था ऊपर पूरा करके देर। बट मोटे तौर पे ये रिस्पॉन्सिबिलिटी बन गई। पहले सारा थ्री डिवीज़न था, बट बाद में फिर ये द्रास और मश्को चले गए ए डिवीज़न के पास। और ए डिवीज़न आया कश्मीर वैली से, जहाँ की काउंटर इंसर्जेंसी था, इक्विपमेंट की हाईएस्ट प्रायोरिटी थी, वो कोहेसिव यूनिट थी, रेडी थी, ऑलरेडी डिप्लॉयड थे वैली में, ठीक है, बटालियंस वगैरह सब थी उनके पास, रिसोर्सेज थे। तो जब वो आए ऊपर तो वो रेडली डिप्लॉयबल और फाइटेबल थे, वो फाइट कर सकते थे। हमारे यहाँ कुछ नहीं था, क्योंकि हमारे को बोला कि भाई तुमको रिसोर्सेज मिलेंगे थ्री डिवीज़न से। थ्री डिवीज़न का क्या है, उनके पास एक वन वन फोर ब्रिगेड था चाइना के अगेंस्ट, सेचन ब्रिगेड को आप हाथ नहीं लगा सकते थे, one two one brigade already under stress था, तो आपको ट्रुप्स कहाँ से मिलेंगे? एक चाइना बॉर्डर से एक लद्दाख स्काउट कंपनी निकाल दी, एक कुछ और ने टुकड़ी निकाल दी, वो टुकड़ी आपको दे दी। जैसे वो टुकड़ी आती थी उसको मैं अंदर डालता था किसी एक वैली में, थोड़े दिन के बाद एक और टुकड़ी मिल जाती थी, तो दो टुकड़ियाँ कर दी। फिर जब कहीं एक बटालियन पूरी मिली, फिर उसको फिर डालना पड़ता था, टुकड़ियों को निकाल के कहीं और इकट्ठा करके कहीं और डालना पड़ता था। तो मेरा मतलब री एडजस्टमेंट करने में, और री एडजस्टमेंट चार पाँच दिन खा जाता था मिनिमम, बिकॉज चलने का टाइम ही इतना था फिर। एंड रोड हेड से ये कह रहे हैं कि मैन पैक वाली कहानी है, ये समझने वाली कहानी है कि अनलाइक द्रास और मशकों में जहाँ की रोड के ऊपर सबके कैंप थे, सबको देर टारगेट वहाँ दिखाई दे रहा है, हमारे यहाँ टारगेट तो यहाँ से दिखाई कुछ देता नहीं था। आपको दो दिन पैदल चलना था और दो दिन पैदल जो कुछ आपके पिट्ठू पे था वो उठा के आपको ले जाना था। वहाँ जाके कितने दिन के बाद आपको सप्लाई मिलनी है, क्या मिलेगा, आपने उसी के ऊपर पहाड़ों में ओपन में रहना था। तो इसमें बहुत फ़र्क था fighting capability of a soldier जो कि रोड हेड के ऊपर है और fighting capability of a soldier जो कि दो, दो दिन आगे वॉकिंग के बाद जाके दुश्मन से मिलाप करके वहाँ से लड़ रहा है।
और इसमें एक और प्रॉब्लम है, इसमें जो यालडोर से जो नाला आता है इनकी तरफ, जो हेडक्वार्टर्स था, उसका बहुत नैरो स्पैन था। उसमें आप मी सेवनटीन फ्लाई नहीं कर सकते थे, क्योंकि मी सेवनटीन को ऊपर जाना पड़ेगा, हाइट्स पे हमको ये नहीं मालूम था ये है कहाँ, तो वहाँ से फायर आ जाएगा, मी सेवनटीन आपका धाड़ से जाएगा नीचे।
कहीं से भी फायर।
तो जो चीतास भी थे वो बिल्कुल ही हग करते हुए नीचे नीचे से आ रहे थे। और जब मैं इस वाले सेक्टर में दो तीन बार जो फ्लाई किया है, आपका रोटर यहाँ पे और पहाड़ यहाँ पे, बहुत ही नैरो काइंड ऑफ सिचुएशन थी। तो इनको एयर सप्लाई करना तो आउट ऑफ द क्वेश्चन था ना। और वहाँ पे आप ड्रॉप भी नहीं कर सकते क्योंकि बिल्कुल एल ओ सी के ऊपर लाइन है वहाँ पे। तो इनके प्रॉब्लम बहुत ही अनसमाउंटेबल ऑलमोस्ट, वहाँ पे उनको कैसे रेडी करेंगे। तो जो ब्रिगेडियर साहब कह रहे हैं इसको देखने, वहाँ पे जाके समझना था कि एग्जैक्टली है क्या सिचुएशन, बहुत ही ख़राब थी।
ज्योग्राफी इतनी चैलेंजिंग, उसके बाद ट्रूप्स नहीं है एंड, uh,
हाई एल्टीट्यूड ज़्यादा है, द्रास है तकरीबन,
आपका गाना का हाइट क्या था?
हाँ गैनासौक वो तेरह हज़ार था,
हाँ, तो तेरह, तो उसके ऊपर आपकी पीक्स है साढ़े तीन।
दुश्मन ऊपर है पंद्रह सोलह सत्रह हज़ार, तो हम तीन हज़ार द्रास से ऊपर थे हाइट में।
जनरल एरिया, ठीक है ना, एंड अनऑक्यूपाइड एरिया था, कम्युनिकेशन है नहीं है, सो ये सब एडेड चैलेंजेस थे। पर हमने क्या किया कि जैसे हमारा कंटेनमेंट शुरू हो गया देर, हमने एक तरीके से सोचा कि भाई हम ऊपर नहीं चढ़ सकते साढ़े तीन हज़ार फुट, दुश्मनी रोज़ साढ़े तीन हज़ार फुट नीचे आ नहीं सकता, ठीक है ना, तो इसको वहीं अटका के रखो। उसके लिए हमने क्या किया कि जितने भी ये रिज लाइन के साथ जो वैली अंदर जा रही थी, नाले जा रहे थे, जैसे जुंगलुंगपा था, चाइना नाला था, इसमें हमने कॉलम इन्फिल्ट्रेट आस्ते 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 घुसते गए, जैसे मिला और अगले दिन और थोड़ा सा और आगे। हम फाइनली बड़ी जल्दी लाइन ऑफ कंट्रोल पे 30 मई को हम लाइन ऑफ कंट्रोल पे दोनों तरफ से, चाइना नाला से तो हम पहले ही थे, बट यहाँ से भी हम अंदर 30 मई तक पहुँच गए। उससे क्या किया था, क्या था कि हमारे डर था, हमारे राइट पे एक 5203 फीचर था, लेफ्ट पे खालूबार रिज लाइन थी, बट हम उनके बीच में बैठे थे। और
एलओसी को आपने पीछे से जाके कट कर दिया उनका।
एल एल को हमने सीधा स्लाइस करके अंदर चले गए, वेज डाल दिया, उसके अंदर वेज डाल दिया दुश्मन की जो,
So basically between LOC and enemy that has infiltrated, उसके बीच में आ गए आप।
हाँ करेक्ट सर, नाल, नालों में हम चले गए।
नालों के बीच में आ गए ना आप, उनके पीछे आ गए आप।
अच्छा, अभी शुरू में तो हमने रियलाइज़ नहीं किया, बट बाद में हमारे को भी आई मीन चुप करके मेंटल अप्रिसिएशन में समझ आ गई, बट हमने भी ज़्यादा इस चीज़ के ऊपर शोर नहीं मचाया कि इसका हमको बहुत फ़ायदा होना शुरू हो गया कि एनमी के पास ऊपर वाटर सप्लाई रिसोर्सेज बड़े कम थे, बर्फ़ थी, जैसे बर्फ़ मेल्ट होनी शुरू हो गई, वो बर्फ़ को मेल्ट करके पानी पीते थे, नीचे हम उनको आने नहीं दे रहे थे, खाली वो अंदर सेंटर वाली साइड पे जा रहे थे, मुंथो डालो से पानी ले रहे थे, बट और साइड पे आ नहीं रहे थे। एंड uh, पानी के सोर्सेज हमारे पास, क्योंकि पानी जो लाइन ऑफ कंट्रोल से मेल्ट हो रहा है वो सब पानी हमारे यहाँ से निकल के आ रहा था uh, करा के, तो जो वो बर्फ़ को मेल्ट कर रहे थे उसके ऊपर शेलिंग भी हो रही थी, वो भी हो रही थी, तो उसमें कंटेमिनेशन होनी शुरू हो गई, जिसकी खबर की हमने जब पहला वाला पी ओ डब्ल्यू पकड़ा इनायत अली देर 4812 के पास फाइव एन एल आई का, उसने बोला साहब हमारे को तो प्रॉब्लम आने शुरू हो गए हैं, हम तो क्रेविसेस में बोल्डर्स के बीच में ना बर्फ़ तो थी, क्रेविसेस में फंसी है, वहाँ फंसी जहाँ धूप डायरेक्ट नहीं लगती वहाँ से निकाल के वो कर रहे थे, पर शेलिंग के कारण कहीं ना कहीं वो कंटेमिनेशन होनी शुरू हो गई, तो उसके कारण उनको मेडिकल प्रॉब्लम्स होने शुरू हो गए थे। तो, तो ये हमारा एक इनडायरेक्ट बेनिफिट हो गया था।
पर सर एक सेकंड, अभी मैं आपको फिर इंटरप्ट करूँगा इस पर। यहाँ पे आपका अभी भी पीसमील इंटरेक्शन हो रहा है कि जहाँ तक जा रहे हो, जहाँ फायर आया, अब उनका आपका किस इस पॉइंट पे एनिमी का कुछ आपका क्या अप्रिसिएशन था, कितने आदमी आपके आगे, क्योंकि इसमें भी काफ़ी कंट्रोवर्सी हुई है बाद में, क्योंकि आपने बोला था एक फिगर, फिर उन्होंने डिविजन ने कम कर दिया, फिर कोर ने और भी नीचे कम कर दिया था। किस पॉइंट पे आपको आ, कुछ आइडिया होने लगा कि एग्जैक्टली आप किसको फेस कर रहे हो, क्योंकि अभी तक तो ये वो परेड में तो थे नहीं ना कि आप जाके गिनो उनको।
और 11 से 30 के बीच में जब आप गए 9 तारीख को 11 तारीख को, उसके और 30 की तारीख के बीच में तो आपको सभी की रिपोर्ट्स मिल गई कि यहाँ पे भी इन
नहीं नहीं, ये अपर रिपोर्ट यही आ रही है ना कि यहाँ पे दुश्मन है, पर कितना दुश्मन है ये इसका तो आपको कोई आइडिया नहीं होगा ना कि था।
सर वो जो ट्रुप्स इन कॉन्टैक्ट जो भी जा रहे थे, जैसे ट्रुप्स मिल रहे थे, पीस मिल मिल रहे थे, उनको जैसे जैसे हमने एरिया अलॉट करा दिया एंड बोला कि आप कंफर्म, उनसे फिर खबर मिल जाती थी कितना स्ट्रांग एनिमी ऑपोजिशन है। एंड जहाँ जहाँ नहीं होती थी वो थोड़ा सा दबाव डालने की कोशिश करते थे करा के। इसके इसी हिस्सों के अंदर हमारी असेसमेंट बड़ी जल्दी क्लियर हो गई तकरीबन सत्रह अठारह मई तक कि ये बंदे बड़े स्ट्रेंथ में हैं, इनके पास पूरी वेपन्स हैं, पूरा इन्होंने जो भी फीचर ऑक्यूपाई किए हैं उसमें हमारे बंदों को हिलने नहीं दे रहे थे। तो मेरे को याद है कर्नल बलोटिया जो कि ट्वेल्व जैकलाई के थे, मैं बोला यार ऊपर से खबर आ रही है यहाँ तो कुछ मिलिटेंट है। कह रहा सर मानिए नहीं मैं है करा के देर मेरे बंदों से हिलना नहीं जा रहा फोर एट वन टू के सामने एंड बड़ी इंटेंसिव फायर आ रही है, राइट। तो हमारे को तकरीबन सोलह पंद्रह सोलह मई तक पूरा क्लियर हो गया था कि ये इन स्ट्रेंथ डिप्लॉयड हैं एंड प्रॉपरली कोऑर्डिनेटेड डिप्लॉयमेंट में बैठे हुए हैं करा के देर।
एंड मिलिटेंट नहीं लग रहे हैं, प्रोफेशनल लग रहे हैं।
प्रोफेशनल सोल्जर फायरिंग वगैरह जैसे पैटर्न है पूरा है, सिविल ड्रेस पहनी हुई है बट नहीं है। हाँ एक चीज़ और इंटरेस्टिंग बता दूँ, बीच में मैंने काफ़ी टाइम स्पेंड किया थ्री पंजाब के साथ, जब मैं तीन दिन पंजाब के साथ आगे आने से पहले रेडियो सेट पे खबरें आई जाएँ, उधर से फारो फायरिंग इधर हो रही है, कभी कुछ लैंग्वेज, कभी कोई बाल्टी लैंग्वेज, कभी पश्तो, कभी फारसी, कभी कुछ कभी कुछ देर। तो लकली वो एरिया है कारगिल एरिया जहाँ की शिया मुस्लिम है, इनके अंदर सारे मिक्स्ड ये लोग थे, मौलवी अलग अलग थे। तो हम अपनी पूरी कोशिश में किसी एक मौलवी को बुलवाओ, दूसरे को मिलवाओ, जिसको फारसी समझ है, तू भाई भैया सुन, तू दूसरे को कुछ तो आती है तो तू कुछ तो समझ। थोड़े दिन के बाद हमको लगा कि इतनी फायरिंग दिखा रहे हैं, बट फायरिंग हम भी अभी कॉन्टैक्ट में आ गए हैं, फायरिंग तो हो नहीं रही कहीं। ज़रा कभी कभी आइसोलेटेड इंसिडेंट्स फायरिंग के हो रहे हैं जबकि कोई एक्शन करते हैं हम। तो फिर पता चला कि इन्होंने जो कि अफ़गानिस्तान के मुजाहिदीन वाले टेप्स थे उनको रिकॉर्ड किया था और उनको रेडियो सेट के ऊपर ये प्ले करी जा रहे थे पाकिस्तानी। और हमको लग रहा था दिखाने के लिए कि इतने स्ट्रेंथ में आ गए हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, वो कर रहे हैं। तो ये हमको लगे, बट चार पाँच दिन लगे, बट हमको फिर जैसे मैंने बोला सोलह सत्रह मई तक हमको क्लियर हो गया कि भाई ये स्ट्रेंथ में है और करा के। बट ये रियलाइजेशन समहाउ हेडक्वार्टर 15 कोर में नहीं पहुँची, हायर हेडक्वार्टर में हैं।
इसका क्या कारण है? इसका क्या कारण?
इसका कारण ये है कि वो लोग वेट कर रहे थे, जो कि अभी इंटरेस्टिंग मैं सिमिलैरिटी बतलाता हूँ इसको इसराइल कॉन्फ्लिक्ट में भी, वो बैटल इंडिकेशन के लिए अंदर से कर रहे थे। वो कह रहे हैं कुछ हरकत ही नहीं है लड़ाई वाली। एफ सी एन ए में कोई जो उनका एरिया है जो गिलगित वाला, कहते हैं वहाँ कोई हरकत ही नहीं है कि भाई इतना बड़े अटैक हो रहे हैं या इतना बड़ा दुश्मन आ गया। तो ये जो मूवमेंट उन्होंने किया है, जैसे मैंने, ये इन्होंने खाली बॉर्डर बेल्ट के ऊपर ही बंदों को ला के पहले से प्री डंपिंग की हुई थी, लॉजिस्टिक्स रखे हुए थे, उन्हीं को उठा के उनको करके इनको डाल दिया। पीछे कोई इंडिकेशंस उनके अंदर भी नहीं थी। तो as a result this became a strong element also as a tactical surprise, but it became a weak also point there, because इनको बाद में जब उसको सपोर्ट को एनहांस करना चाहते थे, उनके अंदर पाइपलाइन में कुछ था ही नहीं।
despite sir उन्नीस सौ पैंसठ में जो हुआ,
So that so their, their deception plans were actually very good,
The deception plan was very good, tactically brilliant.
but strategically it was screwing them up.
Physically there was no support, there was no support.
मैं मैं कह रहा था 1965 में जो कुछ हुआ जिस तरीके से,
पैंसठ में तो there was no supply line at all, everything was man pack. उनकी जो कॉलम्स आई थी वो वहाँ का उसका that नहीं, पर उसके उसके लेसन लेके अब अब उन्होंने यहाँ पे पहले से डंप वम्प लगाए हुए थे, तो उसमें भी तो प्रॉब्लम्स हो गई ना, तो उसी में मार खा गए।
बिल्कुल, but still that was a possibility.
पर सर उस टाइम आपका जो पहला अप्रिसिएशन हुआ है, जब आप कह रहे हो सोलह तारीख तक आपको आइडिया था, आपका उस पॉइंट पे क्या अप्रिसिएशन था कि आपके सेक्टर में कितने आदमी हैं?
अभी इसकी मैं कहानी बता रहा हूँ। हाँ सर, उस टाइम तक जो मैं क्या सोलह मई तक तो नहीं है, ये थोड़ा सा उसके बाद हुआ है।
चलो बीस तारीख तक ले।
हाँ हाँ, बीस तीस तक, जबकि पहले हमने पीओडी पे पकड़ा देर तीस मई को से पहले पहले, पर सत्रह पंद्रह तारीख को हुक्म आए, वन इलेवन जी आर जो आई थी, जैसे मैं बोला वो ग्यारह को पहुँचे हैं, उनके पास खाली थ्री हंड्रेड से कम बंदे थे, उनका टू आई सी आ गया था, सी ओ तो था नहीं, अमल उस्ताना। तो उनको हुक्म मिल गया कि भाई ऊपर से हुक्म आए कि वो अटैक करेंगे कुकरथांग पे, जो कि यालडोर के ऊपर पहला वाला फीचर है। ऊपर से हुक्म आ रहे हैं, करा के अटैक का किया। जब सोलह तारीख को मैंने बात की इनसे, भाई प्लान कैसे करें क्या करें, कह रहे हैं सर हमारे पास हम टू नाइन्टी नाइन आए थे, फाइटिंग पोर्टर यूज़ कर रहे हैं। फाइटिंग पोर्टर का मतलब कि हम सामान अपने आप ही उठा के ले जा रहे हैं, उसमें ही हमारे तकरीबन दो सौ डेढ़ सौ आदमी यूटिलाइज हो रहा है। हमारे पास खाली सत्तर से अस्सी जवान काबिल हैं जो कि उस जगह पे फर्म बेस लगा के हम अटैक कर सकते हैं।
आइस फेस है, आइस फेस को क्रॉस करते हुए हमको तकरीबन डेढ़ घंटा लग जाएगा, छः सात सौ मीटर है देर, एंड मूनलाइट है, आर्टिलरी हमारी अब ज़्यादा सत्रह अठारह मई तक ज़्यादा बटालिक में नहीं आई थी, एंड आई है भी, वो भी इतनी फायर करेगी तो स्प्लिंटर्स अपने ऊपर गिरेंगे डाउन द स्लोप देर। तो इस डेढ़ दो घंटे में वो असेसमेंट है कि मेरे तो तीस चालीस जवान आराम से मर जाएंगे, एंड अटैक का सक्सेस होने के चांसेस मतलब कितने, जो अनमोल अस्थाना से वो कहता है सर वन परसेंट, जो वन परसेंट, एंड ये जो मनोज पांडे भी कह रहा है sir one percent, half a percent, but Indian army की ट्रेडिशन है, वही मैं कह रहा हूँ जो बहादुरी है अपनी बटालियंस की और यंग ऑफिसर्स और सी ओस की, कि इन्होंने ये नहीं बोला कि भाई साहब हम हमला नहीं करेंगे, ये नहीं बोला उन्होंने।
वन परसेंट,
पर मेरी कॉन्शियस ने प्रिक करना शुरू कर दिया। मैं बोला यार इस ऐसे अटैक को तो करना का फ़ायदा क्या, इसको करना है तो थोड़ी देर के बाद करेंगे जबकि तैयारी और करने का इस, इसका मतलब क्या है इस अटैक करने का
अब बिल्डअप हो जाए।
हाँ, जिसका वन परसेंट चांस।
कोई मतलब नहीं है ना, तीस चालीस बंदे और मर जाएंगे। तो इस चीज़ को करते हुए मैंने फिर लेवल रेज किया जनरल बुधवार के साथ तीन, दो बारी तीन बारी। आ, ये कहने वाली बात नहीं, बट साहब भी कह रहे, वो कह रहे यार मैं मानता हूँ देर, बट ये ऑर्डर्स ऊपर से आए हुए हैं, राइट। एंड उसी टाइम ब्रिगेडियर सुरेंद्र जो कि one two one brigade commander थे, उनको रिमूव कर दिया गया। अराउंड दिस डेट हुआ था पंद्रह सोलह मई के आसपास ही कुछ देर, कहता है वो, वो उनको तो रिमूव कर दिया, राइट। एंड क्योंकि ब्लेम जनरली पड़ता है इंट्रूजन का, जो कि होल्डिंग ब्रिगेड हैं या होल्डिंग डिवीजन है, उनके ऊपर पड़ता है। मैं अपनी तरफ से मेरे को था कि भाई मैं तो पीछे से आया हूँ, हैं, मैं मेरे कोई होल्डिंग वाली मेरी जिम्मेदारी नहीं, मैं चौकीदार नहीं था, ठीक है ना, तो मेरी चौकीदारी में कमी नहीं थी, ये उन, उनके ऊपर है। तो कर कर आके तो मैंने दो बार तीन बारी रिक्वेस्ट किया, वो रिक्वेस्ट ऊपर तक नहीं गया। फाइनली मैंने जिस दिन रात को बारह बजे अटैक जाना था सत्रह मई को, पौने बारह बजे बुधवार साहब से एक बार आखिरी बात किया। मैं बोला सर अटैक कॉल ऑफ करना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो ये तीस से चालीस लड़के अननेसेसरली मर जाएंगे। एंड
और कुछ होगा नहीं।
है और कोई रिजल्ट नहीं है ना, जब रिजल्ट हो तो हम करने को तैयार हैं यार, सच्ची बात देर करा के। He said you know my relation, उनके अपने प्रॉब्लम्स चल रहे थे कोर कमांडर के साथ, प्लस ये, ये था कि वो इंट्रूजन ब्लेम गेम में उनका डायरेक्ट नाम आता था बिकॉज वो थ्री डिव कमांडर थे एंड थ्री डिव के एरिया में सारा इंट्रूजन हुआ था। तो वो, मैंने रात के फिर पौने बारह बजे ब्रिगेड मेजर जनरल इंद्र बाबी एंड जनरल इंद्र बालन बट उस टाइम मेजर था बी एम मेरा, मैं उसको बोला यार एक लॉग भेज, attack called off on the orders of the brigade commander, right, because battalion को कहना कि बटालियन ने हुक्म मना किया है वो भी ठीक नहीं, जो उनका अंदर का दिल मेरे को कह रहा है, बट वो भी अपने पॉकेट सोल्जर में ये नहीं बोल रहे कि हम नहीं करेंगे, बट फिर जिम्मेदारी मैं उससे मेरी बनती है, तो करके ही वो कर दिया। अगले दिन हलचल मच गई, बुधवार साहब को भेजा गया, इनकी सबकी इनको बुलाया गया नीचे पूछने के लिए किसने मना किया, किसने ये किया वो किया। उन्होंने फाइनली वही था कि ब्रिगेड कमांडर साहब ने ऑर्डर को कैंसिल कर दिया। उसके कारण काफ़ी प्रॉब्लम आई बिकॉज अटैक का ऑर्डर ऊपर थे से थे, बट मैंने ये बोला कि भाई मैं ऑन द ग्राउंड कमांडर हूँ, असेसमेंट सेट इसका कोई मतलब नहीं है, एंड मैं मैंने कर दिया। ठीक है, आगे जो भी करना आई मीन होगा।
उसके लिए काफ़ी कुछ फिर लीगल आपका जब आफ्टर
लीगल नहीं है, बट वो उन्होंने मेरे पर एक किस्म का माइंड बना लिया नुकसान करने का कि भाई ये
फायर इन द बेली नहीं है, fire in the belly.
हैं Fire in the belly नहीं है, but I said that is the time I became convinced that there is something more in the mind that भाई इतना ऑब्वियस है हमारे को कि भाई यहाँ मेरे और मेरे नीचे वालों को बड़ा ऑब्वियस है कि एनिमी स्ट्रेंथ में है, तो इसको तरीका से करना चाहिए, ना कि इसको बिना तरीके से करना चाहिए आ, करके देर, बट हम बिना तरीके की कर रहे हैं, ठीक है।
Now is it at इस इस पॉइंट में आपने बोला है कि मेरे अप्रिसिएशन में मेरे अगेंस्ट 600 आदमी है।
नहीं, मैंने इससे नहीं बोला, वो हुआ दस, दस जून को।
अच्छा, ये इसके भी बात।
इसके बाद सिर्फ सुनिए, इसके बाद क्या है कि और कंफर्मेशन इनायत अली पकड़ा गया, राइट, देर उससे और कंफर्मेशन वो फोर एट वन टू रास्ता भूल गया, वो साला हमारे काबू में आ गया।
और 28 मई को शायद ये पहली स्पीच हुई थी प्राइम मिनिस्टर की कि हम इनको खदेड़ेंगे बाहर,
इसका सीक्वेंस अलग है कि इस समय जो चीफ थे जनरल वीपी मलिक, वो 9 मई को चले गए पोलैंड, क्योंकि वो प्लान था विजिट उनका, और वो आए 18 मई को। 18 मई को आके उन्होंने कैबिनेट मीटिंग मेरे ख्याल 23 को हुई या जब 25 को हुई, जिसमें कि वाजपेयी साहब ने क्लियर किया कि भाई आप एयरफोर्स भी यूज़ कर सकते हैं, बट लाइन ऑफ कंट्रोल तक ही करेंगे, और लाइन ऑफ कंट्रोल को आप नहीं क्रॉस करेंगे, बट एयरफोर्स आप यूज़ कर सकते हैं। एंड uh, फिर वाजपेयी साहब ने स्पीच दी कि हम इनको खदेड़ेंगे, राइट। वो एक फर्स्ट कंसर्टेड गवर्नमेंट की तरफ से एक किस्म का ऑर्डर आया। उस टाइम तक क्योंकि चीफ नहीं थे, आर्मी जो कर रही थी between the vice chief, the corps commander and the director general military operations, ये लोग अपना कर रहे थे, दे वर डूइंग इट भाई इसको करो। उस टाइम के अंदर काफ़ी इंडिस्क्रिमिनेट अटैक्स ऑर्डर हुए, काफ़ी कैजुअलिटीज़ हुई,
जब तक जनरल वीपी मलिक नहीं आए थे।
नहीं आए। आके उन्होंने उसके ऊपर रुकावट डाली, क्योंकि बोला कि जब तक आपके पास रेशो है नहीं, जनरली अटैकर और डिफेंडर की रेशो थ्री टू वन होती है, ती, तीन और एक, बट वहाँ के लिए द्रास सेक्टर क्योंकि आसान सेक्टर था, वहाँ के लिए दस और एक रखी, दस होने चाहिए अपने पास और दुश्मन के पास एक, तब जाके आप हमला करिए। और हमारे पास बोला पंद्रह और एक होना चाहिए। मैंने बोला यार मेरे पास तो चार और पाँच भी नहीं है, क्योंकि मैंने फिर उस टाइम असेसमेंट की, ऐसा मेरे पास तो फोर टू वन भी नहीं है और इतना सेक्टर है, मैंने तो उसको घेरना है, सब कुछ करना है, ये करना है। दूसरी चीज़ मेरे को नज़र आ गई कि ये उनके लिए फीचर, बिकॉज मैंने तो सारे एरिया की रखी कर ली थी, द्रास की भी, मशकों की भी, ये वो, उनके लिए जो एरिया है उन्होंने दो दो तीन तीन पहाड़ियाँ पकड़नी थी, राइट। जैसे एट डिवीज़न है, उनकी एक ब्रिगेड ने एक टोल नहीं पकड़ना था, उसमें दो या तीन छोटी पहाड़ियाँ होंगी, राइट, ओके। ऐसे ही टाइगर हिल है, वन नाइन्टी टू ब्रिगेड ने वो पकड़नी थी। अच्छा मेरे पास तो इक्कीस इक्कीस पहाड़ियाँ हैं,
और सभी पे थे वो या शक था?
इक्कीस पे जो जो ऑक्यूपाई थे उसको इक्कीस पहाड़ियों पे थे वो, अरे
21 पहाड़ियों पे थे।
हाँ बटालियन में बहुत
इक्कीस पहाड़ियों पे थे, राइट देर इक्कीस पहाड़ियों मैं बोला इनको करता रहूँगा तो मेरे को तो अगला साल लगेगा। अट्ठाईस मई को ये भी आए थे मेरे पास अपना आर्मी, आर्मी कमांडर साहब खन्ना, वहाँ खड़े होके नीचे से देख के आ, मेरे को उनके मूड से लग गया, उनको बोलने की ज़रूरत नहीं पड़ी। तो कहता इसके बारे में बाद में सोचेंगे, मतलब है कि मेरे को पहले जाके वो नेशनल हाईवे वाला टोल लिंक टाइगर हिल को संभालने दो, इसके बारे में बाद में सोचेंगे। इतना डोमिनेटिंग था वहाँ, जब खड़े होते थे अब धाम है, इसको समझ होगा, इंडस वैली में पहाड़ियाँ सब जगह चढ़ी हुई हैं और एलओसी है बारह आई मीन पंद्रह से सोलह किलोमीटर आगे हैं, आप कुछ ना देख सकते हो, कुछ नहीं है, आप आपका कमांड कंट्रोल वहीं ख़त्म हो जाता है कि भाई क्या है।
बोल यार चारों तरफ।
तो it was not a very happy situation
और वो सारी पहाड़ियां जो थी वो टोलोलिंग और टाइगर हिल जैसी ही चैलेंजिंग थी सब।
sir.
इन टर्म्स ऑफ
वो वो ईजियर हैं सर, बिकॉज वो सामने से दिखाई दे रही हैं,
हाईवे से आपको वो तो आपका विजुअली सामने आपको चढ़ना है,
वो सामने एक पहाड़ी दिखाई दे रही है, यहाँ से आप सौ गन लगा के ठाक मार रहे हो उसको, ट्रुप्स आपके फ्रेश जा रहे हैं, अभी तक कोई कंपैरिजन नहीं है।
कंपैरिजन भी नहीं है। ये नहीं है कि तोलोलिंग और ये लोग इजी थे, वो उनके अपने प्रॉब्लम्स थे, लेकिन इसका तो बहुत ही
नहीं, पहाड़ी उनकी अपनी प्रॉब्लम है, ये ठीक करें।
ज्योग्राफिकली काफी चैलेंज।
सो, इसमें बड़ी शुरू में दिमाग में वो सेट हो गया कि हम कन्वेंशनल एट्रिशन वाली लड़ाई करेंगे, हम नहीं जीत सकते, हमको तो इनको किसी से कैसे इंसर्कल करना है, कुछ करना है करा के। तभी हमने बोला, हमने एक प्लान बनाया फिर कि इनको इंसर्कल करना है, नालों में से जाके बैठ के, फिर जो हमारा एक ईस्टर्न फ्लैंक था फाइव टू जीरो थ्री उसको क्लियर करना है, फिर फिर हमने इकट्ठे अटैक करना है। वो प्लान तैयार हो गया तकरीबन तीस मई तक दिमाग में प्लान तैयार हो गया करा के देर, बट ट्रुप्स ही नहीं थे, एंड जो ट्रुप्स थे वो ऑलरेडी ओपन में रह के एक महीना उनका ढांचा सब ढीला हो गया था, सच्ची बात है, क्योंकि पीठ पे कितना सामान रख सकते हो, ओपन में रह रहे हो, ठंडी हवा ठंडा सब कुछ, खाने को उतना ही लिमिटेड, नाले का पानी पी रहे हो, सभी को वो प्रॉब्लम भी आ रहा था, stomach problem and others, because वही उसी में तुम वॉश अपनी वॉशिंग करते हो, वही पानी नीचे आ रहा है। In fact I was also suffering from severe dysentery problems because same water was coming which we are using. Anyway, so ये सब करते हुए 10 जून को जनरल मलिक साहब ने विज़िट किया चोर बाटला में मेरे ब्रिगेड को। उनके साथ कोर कमांडर साहब थे और एमओ डायरेक्टरेट से डिव कमांडर साहब थे और एमओ से दो जनरल जमवाल थे और एक भंडारी भंडारी गढ़वाल वाला, राइट, वो भी था, राइट, वो साथ में थे। एंड मी सेवनटीन में आए एंड फोर्टीन सिख उस टाइम आ चुकी थी। हाँ, एक दो अच्छा फ़ायदा हुआ कि बीच में मेरे को दो बटालियन मिली जो कि पूरी आई, और तो सब टुकड़े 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 मिल रहे थे। एक मेरे को मिली वन बिहार, जिसको कि मैंने Jubbar की जिम्मेदारी दे दी, और एक मिली फोर्टीन सिख जो कि मैंने चोर बाटला की जिम्मेदारी। तो मेरी जो फ्लैंक्स है ना, मैंने बोला यार एटलीस्ट ये तो बच गया, right there
Flanks cover. Jubbar is the western flank of Batalik and Chorbatla is the eastern flank.
तो ये मैंने दोनों दे दिए, तो जो मेरे से दूर थे जिनके ऊपर मेरा कंट्रोल हो नहीं रहा था और करा के। और जो इंदर वैली थी इनके अंदर ये जो टूटे थे, इनके ऊपर मैंने क्या किया कि अपने एक अपने ब्रिगेड हेडक्वार्टर को तोड़ दिया। मेरा ब्रिगेड मेजर को मैंने एक जगह भेजा आगे, दूसरे वाले में मैंने अपने डिप्टी कमांडर को भेज दिया, Vinu Thomas, no more there पहुँचा। एंड इनके साथ पीछे एक एक लॉजिस्टिक्स वाला अफसर डी क्यू को बोल के एक ऐसी कंपनी से एक वहाँ से लेके रख दिया, ताकि इन्होंने अपना एक किस्म का टीम बना ली, एक एक्सटेंडेड ब्रिगेड हेडक्वार्टर, एक ही में मैं था। सो, ये पूरी पांचों वैलीज कवर हो गई।
Cover हो गई।
इससे क्या होता था कि जैसे कोई हमला करना है या कोई एक्शन करना है देर, जो मेरा ब्रिगेड मेजर वहाँ बैठा हुआ है वो क्या करता था, सभी को वहाँ इकट्ठा करके, भाई आ जाओ, ब्रिगेड कमांडर का एक टेलीफोन लाइन पे सारा मैसेज पहुँच जाता, कम्युनिकेशन तो थी नहीं, मैं मैसेज पहुँच जाता था, उनको इकट्ठा करके तू अपने हथियार इसको दे, तू इसकी अपनी एमनीशन इसको दे, इसको क्लोथिंग दे, जो भी उसका जिसने हमला करना था उसको सब कुछ दे देते थे। क्योंकि आर्मी में ये प्रॉब्लम है, कोई अपना एक दूसरे के हथियार शथियार वो इतनी आसानी से नहीं दे, देते, ठीक है, जब तक, बट क्योंकि ब्रिगेड हेडक्वार्टर का बंदा बैठा था, है नहीं तो वो फ़ोन उठा के सीधे मेरे से बात कराता था करा के। तो ऐसे करके हमने काम चलाया जब तक कि और ट्रुप्स नहीं थे। तो 10 जून को जब जनरल मलिक साहब आए, उस टाइम तक कोई सक्सेस नहीं हुआ था, टोलिंग भी नहीं हुआ था। टोलिंग हुआ है तेरह चौदह को, राइट। तो तो मोराल काफ़ी you know सभी का इतना नहीं था भाई, सब हिम्मत कर रहे थे, बट सक्सेस अलग चीज़ है करा के। तो जब ब्रीफिंग हुई तो उस टाइम तक मैंने दो पीओडब्ल्यू पकड़ लिए थे, एक इनायत अली, एक और करा के लिए। एंड मेरे पास काफ़ी खबर थी कि भाई अभी कौन कौन कैसे हैं, बिकॉज उन्होंने क्लियरली बता दिया था कौन सी पोस्टों पे क्या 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 है करा के दे। जब ब्रीफिंग हुई तो मैंने बोला मैं कहना चाहता हूँ 800, बट आई मैं रिस्ट्रिक्ट करूँगा चोर बाटला तक 600 दुश्मन
आपके सेक्टर में।
मेरे सेक्टर में, मेरे सामने 600 दुश्मन है।
बटालिक सेक्टर में 600
एंड आपने रेशो लगाई है एक वन इस टू फिफ्टीन, ठीक है ना, तो 800 की बटालियन होती है, वन इस फिफ्टीन, मेरे को तकरीबन 12-13 बटालियन चाहिए, राइट, तब जाके काम बनेगा, सीधी बात है आपके स्टैंडर्ड के मुताबिक। बट आप कुछ नहीं है तो कुछ तो मेरे पास उस टाइम 4 बटालियन के आसपास थी, जो कि दो ये हो गई थी एंड बीच में ये वन इलेवन और ट्वेल्व जाके हो गई थी, 4 हो गई थी, और थोड़ी टुकड़ियाँ थी कर करा के एडॉक करा के। But I said I need now fresh battalions there. तो डिव, डिव कमांडर से पूछा, वो कहते हैं तीन सौ, साढ़े तीन सौ के आसपास मैं बोलूँगा, ठीक है ना, ओके देर. वो कहते हैं साढ़े चार सौ बोलना चाहता हूँ बट मैं साढ़े तीन सौ बोलूँगा, ठीक है ना, करके। कोर कमांडर से पूछा, वो कह रहे हैं forty five and that too militants, five, हाँ, एंड दैट टू मिलिटेंट्स।
45 और ये 10 तारीख की बात है, 10 जून को जब सबको मतलब दिख रहा था,
ये 10 जून की बात है, जून की बात।
वही तो ना, कोर हेडक्वार्टर्स अभी भी वो इंसर्जेंसी वाले मूड सेट पे अभी भी।
देखो मैं बोला यार कैसे हो सकता है ये मेरा कोर कमांडर इतना उल्टा बोल रहा है। एक तरफ से मैं समझा ये साले मेरे को चाबी देना चाहते हैं, ओए तू कुछ नहीं कर रहा तो मेरे को नीचे दिखाना चाहते हैं, नहीं तुम कर। वो भी एक किस्म का, पर मैं कोई बच्चा थोड़ी हूँ कि भाई नहीं नहीं कुछ नहीं है तो जा जा कर ले आई मीन वो भी एक सोच विचार का तरीका होगा, क्या कहना है, तो देर करके तो सात करके तो मैं उसके बाद ब्रीफिंग मैं मैं रुक गया ब्रीफिंग में, मैंने सर कोई फ़ायदा नहीं फिर आगे बढ़ने का, ब्रीफिंग में इतना मिसमैच है करा के।
हाँ चढ़ जाओ, कहाँ 45 कहाँ 600।
एनीवे ब्रीफिंग ख़त्म हुआ, ये पचास साठ गज दूर गए, उधर फोर्टीन सिक्स थी जो बटालियन थी, उन्होंने चाय लगाई हुई थी, तो इन्होंने चाय पी, सडनली फोटोग्राफ ले रहे थे, तो देखा कि मैं तो अभी ब्रीफिंग साइड पे खड़ा हूँ, तो उन्होंने वेव किया फ़ोटो के लिए जल्दी आ रहा, मैं भी गुस्से में था, मैंने ऐसे इशारा कर दिया करके। फिर जनरल मलिक साहब आए मेरे पास आए, वो फोटोग्राफ आके उन्होंने हाथ डाला हेलीकॉप्टर में घुसने से पहले, यार प्रॉब्लम है मेरे को तो सक्सेस चाहिए। ठीक है हम समझते हैं सक्सेस चाहिए, बट मैं यहाँ तो ट्रुप्स नहीं है, मेरे को तो टुकड़े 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 मिल रहे हैं, टुकड़े बनते बनते उनको जब तक कि वो नेपाल से बंदे आ रहे हैं वहाँ आ रहे हैं, मेरे पास टाइम कहाँ है, मैं अभी सब चीज़ आस्ते आस्ते टुकड़े टुकड़े आ रही है। इस समय में मलिक साहब समझ गए, क्योंकि इस समय में जो वन इलेवन जी आर की कहानी हुई है, आपने पढ़ लिया होगा कि एक दो आर्टिकल्स में भी जो सत्रह का अटैक कॉल ऑफ किया है, उनके जो टू आई सी था अमल अस्थाना, उसने क्या किया अटैक कॉल ऑफ करने के लिए, उसकी भी कहानी मैं देता हूँ। अटैक कॉल ऑफ करने से पहले जब देर उसके पास दो फ़ोन आए, एक जो उसने मेरे को बतलाया आर्मी कमांडर साहब का, गुरखास के थे जनरल खन्ना साहब, गुरखा बटालियन अटैक कर रही है, कोई कमी नहीं होनी चाहिए, पूरे जोश से करना। और ये ये करता रह गया करके अस्थाना। तो बाद में कहता है कि उसकी कोर कमांडर साहब की भी आई, उसने बोला कि मैं तेरा you know कहीं आर्टिकल में लिखा है कि मैं तेरा you know attack होगा, कोर्ट मार्शल नहीं तो होगा,
या तो अटैक होगा या court martial,
मार्शल होगा करके, जो उसने आर्टिकल में लिखा है, बट I know true है या नहीं है, बट मेरे को उसने नहीं बताया। बट मैंने उससे उसने आर्मी कमांडर को बुलाया, तो मैंने बोला आर्मी कमांडर ने बताया तेरे प्रॉब्लम क्या है, तेरे पास ना ही वो है ना ही वो। कह रहा सर उसने मौका ही नहीं दिया बोलने का, एंड वो पैच करके कहीं से फ़ोन ना वो कनेक्ट कर दिया, एंड मैं क्या बोलूँ गोरखा बटालियन ने अटैक करना है। So that is why then I said that decision was very very difficult, that in spite of all these pressures one had to say that attack called off uh, there. So it put me personally in a very negative image uh, with the corps commander, army commander, everybody, that leadership that भाई इसने ये attack call off करा दिया।
military leadership,
ड्रैगिंग his feet, वही वाली बात हो जाती है ना। चलो
ठीक है ना, okay there, right, okay, but it was the right right decision at that time, and I think that's what paid off and we saved some casualties. नहीं तो
not some like 21 अगर
फोर्टी और यार आराम से, वो तो appreciation.
चालीस पचास बंदे बच गए ना before we had called off the attack. हमने अटैक तो फिर बीच में कॉल ऑफ करना था, ठीक है ना, चालीस पचास चले जाते तो फिर फिफ्टी परसेंट कैजुअलिटीज तो हो जाती है ना।
अच्छा सर, अभी हम दस जून तक आ गए थे अभी अपना सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स में, और उस टाइम आपने अपने अप्रिसिएशन दिया जो फिर डाउन प्ले होता रहा फॉर व्हाट एवर रीजंस। अब उसके बाद आपके पास, उस टाइम आप कह रहे हो आपके पास चार पलटनें थी, उसके बाद सात और आई है,
नहीं, चार प्लस एडॉक करके दो साढ़े पाँच तक थी
डबल हो गई है इसकी स्ट्रेंथ। उसके बाद आपके पास साढ़े पाँच या छः पलटनें और आई हैं। जो दर्शकों को ये भी समझना चाहिए कि ये एक डिवीजन में तीन ब्रिगेड होती है या चार ब्रिगेड होती है और हर एक में तीन तीन पलटनें होती है कन्वेंशनली।
आमतौर पर।
तो अगर आपके पास बारह पलटनें हैं और आप ब्रिगेड कमांडर हैं तो आप एक्चुअली एक डिवीजन ही कमांड कर रहे हो।
डिवीजन से ज़्यादा इस डिवीजन में नौ होती हैं आमतौर पे।
तो उनके तो तीन ही ब्रिगेड होती है। सो यू आर एक्चुअली एक डिवीजन प्लस स्ट्रेंथ हो गई आपकी इवेंचुअली चोरबट ये बटालिक सेक्टर। अब दस जून के बाद क्या हुआ सर? उसके बाद जो सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स है, किस तरह से आप लोगों ने कौन कौन से फिर उनको कैसे कैसे हैंडल किया सर?
सो, जैसे ये मीटिंग ख़त्म हुई तो जैसे आई मीन ऑलरेडी प्लान तो दिमाग में बन चुका था कि हमने इंसर्कल कर लिया था दो नालाज के थ्रू, चाइना नाला एंड जुंग लुंगपा के थ्रू हमने एनमी को इंसर्कल कर लिया था।
तो अभी ये वापस भी नहीं जा सकते और इनके ये पाकिस्तान
कौन सा इंसर्कल मीन्स हमने गैप क्लोज नहीं किया था, ये तो जा सकते थे मुंथर डालो से, के बीच में आता है। एंड मंथोडालो इनकी मेन बेस थी जो कि जो इस रिज लाइन से कवर्ड थी और हम दोनों साइड सब साइड से तकरीबन नेक के ऊपर पहुँच गए थे लाइन ऑफ कंट्रोल पे, बट जो नेक था उनके पास ही था।
जो इनका और मंतोदालो पे एयरफोर्स का किस दिन पे अटैक हुआ था?
सर वो अभी आएगा, वो आएगा, अभी आना है, अभी आना है करा के।
अभी आना है वो दस जून के बाद।
सो ये प्लान बन चुका था, बट मेरा प्रॉब्लम आ रहा था कि दो प्रॉब्लम आ रहे थे। एक तो ये साढ़े तीन हज़ार ऊपर था, जो भी अटैक प्लान बनाता था वो रात को हम फायर एंड मूव में डे लाइट हो जाते थे एंड हमको अगले दिन कॉल ऑफ करना पड़ता था। दूसरी चीज़ है कि हमारा right flank between Chorbatla and the Khalubar ridge line एक five two zero three feature था जो कि हमारा एक किस्म का फ्लैंक को ओवरलुक कर रहा था, हमारे को सब चीज़ उसकी नज़र में थी।
तो no any movement they pick up.
They pick up, plus they could even fire from there etcetera. And हमको डर था कि वो फुल डेवलप ऑपरेशन नहीं हो सकता, तो फाइव टू ज़ीरो थ्री को लेना बहुत ज़रूरी था। ऑपरेशन हमने दस जून के आसपास से पहले ही, एक दिन पहले शुरू कर दिया था, पर वो ट्वेल्व जैकलाइन ने किया था, पर वो बीच में लाइक ए सेट स्टेलमेट हो गया एंड हम बीच में अटके हुए थे। एंड प्रॉब्लम ये आ रहा था कि ट्रुप्स थके हुए थे, सब कुछ नंगा करके औरों को लेके किसी और को दे के हमला कर रहे थे, बट फिर भी प्रॉब्लम आ रहा था। तो जैसे जनरल मलिक साहब के साथ ये इंट्रैक्शन हुआ तो ही रियलाइज्ड दैट हाँ, I was telling you that he had meanwhile got information that ये जो वन इलेवन जी आर थी, इसके सी ओ ने एक छोटा पत्र लिख दिया था इनलैंड लेटर पे जनरल मलिक साहब को, जब सत्रह मई का अटैक नहीं हुआ, कि सर मेरे को तो हुक्म मिला था अटैक करने के लिए, मैंने अटैक मना नहीं किया, पर मेरे पास ना तो रेडियो सेट थे, ना मेरे पास मोटर्स थी, ना मोटर, तीन राउंड खाली मोटर एमुनिशन के थे। उसने अपनी कहानी पूरी रामकथा लिख के एक इनलैंड लेटर डाल दी थी to chief of army staff.
Inland letter क्या होता है?
Inland letter होता है फ़ौज में बिना स्टैम्प के आपकी एक चिट्ठी आप डाल सकते हो, जबकि हम होते हैं फील्ड एरिया में, वो बिना स्टैम्प के वो जाती है जहाँ भी जानी होती है। जो फील्ड पोस्ट ऑफिस होते हैं, हम आर्मी के अपने बेस पोस्ट ऑफिस होते हैं, वहाँ जाती है और वहाँ से उनका काम है उसको वो अपना स्टैंप लगाते हैं और बिना कॉस्ट के वो चली जाती है। तो ऐसे जैसे पुरानी इनलैंड लेटर होती थी, जैसे फोल्ड करते हैं ना चिट्ठी है, वो वाली चिट्ठी थी, उसके ऊपर लिख के इसने ऐसे डाल दिया खुंदक में आके डरे।
अच्छा अच्छा।
वो चिट्ठी किसी तरीके से मलिक साहब के पास पहुंच गई, पहुंच वो पहुंच गई, चमत्कार वाली चीज़ है, बट पहुंच गई, <laughs> राइट।
अच्छा पहुंच गई सेंसर्स के वो
जनरल मलिक साहब अपनी किताब में लिखते हैं कि मेरे को लगा कि मेरी कॉन्शियस को पिक करना शुरू हो गया कि ये बंदा क्या पता ठीक बोल रहा है करा के। कहता है मैंने अपने एम जी ओ को बुलाया, जनरल ढिल्लन साहब थे मेरे ख्याल मराठा लाइट इन्फेंट्री के लिए। वो कह रहा नहीं सर सब गलत है, लड़कों के पास सब कुछ एमुनिशन हमने दे दिया कि वो तकरीबन ऑलमोस्ट एंड ऑफ मे हो रहा था जबकि ये कहानी उनके पास चिट्ठी पहुंची पच्चीस मई के आसपास या तीस मई के आसपास। तो कहता है पर फिर भी मेरा हौसला नहीं हुआ। कहता मैं स्पेशली श्रीनगर गया जो विजिट नेक्स्ट थी, उसके बाद मैं कहता तीन दिन श्रीनगर में रहा और मैंने बोला सारा रिकॉर्ड निकालो। एंड कहता टू माई हॉरर ये लड़का जो बोल रहा था ठीक था कि ऑन द ग्राउंड सिचुएशन थी कि लद्दाख सेक्टर में वैसे भी किसी के पास लो प्रायोरिटी पे थे, इनके पास हॉलो बन गए थे, यू नो इनके पास इक्विपमेंट नहीं था। तो कहता है फिर मैंने रिलीज़ कराए। एंड तभी मैं बोल रहा हूँ कि मेरे को जब जब जनरल मलिक साहब आए, उनके वो दिमाग में वो नॉलेज थी, गिल्टी का नॉलेज थी कि कि यहाँ की जो बटालियंस हैं इनके पास कुछ है नहीं है, they are not like eight div जहाँ की पूरा they were well equipped in the Kashmir valley, इनके पास तो कुछ टूटा फूटा है, कुछ है कि नहीं है, कुछ आधी चीज़ें हैं आधी चीज़ें नहीं हैं, वो हाल है हमारा। तो करके तो जब वो बोले तो ही सर नहीं भाई, I am only trying to push you to get you get results. I said you will get results but you have to assure me some fresh troops, because ये बंदे डेढ़ महीने से बाहर ओपन में बैठे हैं and they are not fit for attack now, they they are you know just holding the enemy in position there. तो he said ठीक है, I do something about it. So anyway he went back. And uh, meanwhile, within the div, you know, General Budhwar heard, so I requested General Budhwar, I said, sir, you have to give me some fresh troops. Let me clear up this 5203 rest plan. तो हमने बना रखा है. It was not me, it was three div plan only. Uh, that भाई वो हम अटैक कैसे करेंगे through with six or seven battalions uh, there to get Manthodalo and reach the, you know, break the enemy. But पहले ईस्टर्न फ्लैंक को जो अपना 5203 को क्लियर करना है. तो कहता है कितना चाहिए? मैं ऐसे मेरे को तीन कंपनी चाहिए. कहता है तीन नहीं दो सक दे सकता हूँ। ऐसे ठीक है। तो मेरे को एक फाइव पैरा की कंपनी रिलीज़ हुई जो कि सियाचिन से इन्होंने एक कंपनी को डी डी इंडक्ट किया और एक लद्दाख स्काउट्स की कंपनी एंड एक बोला एडहॉक कंपनी ट्वेल्व जैकलाइज से बना के एक उसी को आप यूज़ करो। हमने क्या किया उस टाइम फिर अपने टैक्टिक्स उस टाइम चेंज किए। टैक्टिक्स ये चेंज किए कि हमने बोला कि जो कंपनीज़ हैं ये जाएंगी तीन तीन डिफरेंट डायरेक्शन से, पर इसके जो लीडिंग एलिमेंट्स होंगे उनके पास कुछ वज़न नहीं होगा, वो खाली वेपन, थोड़ा पानी, थोड़ा सा वो अपना स्नैक जो कि सफाई पर करने वाला है, और उनका सारा बोझ वो उनके पीछे वाले बंदे लेके आएंगे जो आस्ते आस्ते मूव कर रहे हैं। और बिना जहाँ से भी फायर आएगा वो फायर के साथ रुकेंगे नहीं, वो थोड़ा सा दाएं बाएं करते हुए चलते जाएंगे। तो हर कंपनी में दो दो प्लेटून रॉड्स एक किस्म की बना दी, वीक प्लेटून रॉड्स, एंड ऐसे तीन कंपनी थी तो इनकी छः रॉड्स बन गई। तो पूरे फीचर को हमने छः एंगल से ऊपर कवर कर दिया। एंड हमारा इरादा था कि ये चलते जाएंगे आगे वाले, पीछे वाले फेच करें ना करें देखी जाएगी, जो कैजुअलिटी होनी है होने दो, बट और कोई तरीका नहीं है, नहीं तो हम डे लाइट हो जाते हैं, एक बारी डे लाइट हो जाते हैं फिर हमारा काम ख़त्म है देर। तो अ, सभी इसी पे सहमत थे, तो ये सोच विचार करके हमने अपने अंदर प्लान बनाया। तो ये फाइव पैरा की जो कंपनी आई उसको भी ये प्लान दिया, बट उसमें थोड़े से उलझने आ गई। वो कहते साहब हम तो सियाचिन में बैठे हुए हैं, सदर्न सियाचिन में छः महीने से, अभी मेरे पास जो ट्रुप्स हैं उनमें से काफ़ी सारे जेसीओज वगैरह अनफिट हैं because they have not done many movement, छः महीने से वो एक ही जगह में स्टैटिक बैठे हैं।
एक स्टैटिक पोजीशन,
आप कह रहे हो साढ़े तीन हज़ार फुट रात को चढ़ना है करा के देर, एंड हम इतने दिन से मूव हैं, वेपन्स भी मेरे को अभी इंसास राइफल्स रास्ते में हुई हैं। तो मेरे भटनागर था जिसका बाद में कोर्ट मार्शल हुआ। तो मैं बोला यार क्या करें फिर? कहता मेरे को टाइम चाहिए इनको फिट करने के लिए। तो मैं बोला टाइम, कहता हफ्ता दस दिन। ऐसे हफ्ता दस दिन मेरे पास है नहीं, मैं तेरे को चौबीस घंटे और दे सकता हूँ, तूने कुछ करना है तो कर ले। फिर थोड़ी देर के बाद कहता है, कहता सर ये चौबीस घंटे में नहीं होगा, बट मेरे जे से मैंने फिर बात किया है, वो काफ़ी सारे अनफिट करा के दे। तो ऐसा इसकी फिर रेपरकशंस होंगी, तू सोच ले करा के, because I have to tell बुधवार इन द इवनिंग रिपोर्ट। तो मैंने इवनिंग में बुधवार को बोला भाई सर वो कंपनी कह रही है कि ये दिक्कत है।
लेकिन ये सर जेन्युइन भी तो था ना, उनका जो कंसर्न था।
जेन्युइन था, पर मैं क्या, देखो मैं जाते मैं, मैं बोला भाई अभी मेरे जनरल ने दिया, मैंने दोबारा से वही बोला, अरे सर आपने बोला मेरे को फ्रेश ट्रूप्स दे रहे हो, ये फ्रेश ट्रूप्स नहीं है, अभी जो मुझसे करना है मेरे को फ्रेश ट्रूप्स दो, राइट।
चेन ऑफ कमांड आ जाता ना,
मैं, मैंने भी काम करना है ना, सच्ची बात है, आपके पास तो रिसोर्सेज है ना, आप तो कर सकते हो, मैं बैठा कहाँ से पैदा करूँगा, मैं पाँच दिन और डिले कर दूंगा फिर आप बोलोगे कुछ नहीं हो रहा, ठीक है ना।
तो फ्रेश ट्रूप्स को तो फिर एक्लेमेटाइज करना पड़ेगा।
हाँ कह रहा है ठीक है ना, वो कहते हैं कैसे करोगे ऐसा, तो सबकी अपनी अपनी जिम्मेदारी होती है ना, उसके पास तो पूरा लद्दाख सेक्टर है ना, तो वो है, तो उसके कारण मैंने ये नहीं कि उससे कोई और करे, मतलब सर मेरे फ्रेश प्रूफ है, फ्रेश प्रूफ मेरे को चाहिए कुछ ना कुछ, नहीं तो फिर काम नहीं बनेगा, बिकॉज जो मेरी असेसमेंट है इसमें। तो आ, कहता ठीक है। उसने क्या किया कि ये प्रॉब्लम जो मेरे को बाद में पानी पता चली, इन्होंने प्रॉब्लम पोस्ट किया कोर कमांडर को, बट वो कहानी एक अलग कहानी है, मैं उसमें नहीं डालूंगा अभी। But before I knew it that C O of the battalion, Siachen Southern Glacier Battalion, um, uh, in a helicopter with one company commander, Kariappa, and an additional company officer, Surinder, uh, Lieutenant Surinder, they were flown in. And मेरे पास एक फाइव पैरा की कंपनी पहले से भी आ चुकी थी देर। तो सीओ ने आके ये जो भटनागर था कंपनी कमांडर, इसको बोला you are removed from command and नए कंपनी कमांडर करियप्पा को कर दिया और पुरानी कंपनी वालों को भी बुला लिया। अभी बोला भाई कौन कि, इसमें से कितने अनफिट हो बोलो जो अभी कंपनी आई है। उसमें से काफ़ी दुनिया ने बीस तीस ने हाथ खड़े किए। कहता है ओके साइड पे हट जाओ। और जो पुरानी कंपनी थी उसमें से नए बंदे डाले, वो खाली सीओ ही कर सकता है, ठीक है ना, ओके डेड हाँ उसने किया। एंड और भी जो एडजस्टमेंट करनी थी, वेपन शेपन चीज़ें चीज़ें कर कर आके मेरे को कहता sir company ready for attack with new company commander, new company two I C additional officer, और मैं भी साथ में आपके चलूँगा base of the hill attack के लिए। मैंने इतनी देर इस 5203 को एज अ प्रेस्टिजियस करके, बिकॉज हमारे पास भी वहाँ टोलिंग हो चुका था, पंद्रह तारीख को वहाँ टोलिंग हो चुका चौदह को। हमारे ऊपर प्रेशर पड़ रहा था, हमारे यहाँ कुछ नहीं हुआ था, लाइन ऑफ कंट्रोल पहुँच गए थे हम तीस मई को, बट पीक कोई नहीं कैप्चर की थी। तो I converted into a brigade attack with this there, but C O twelve Jacklive was there, B M was there, I was there, and ये भी सी ओ फाइव पैरा आ गया। तो we are at the base of five two zero three जब ये अटैक लॉन्च किया हमने उन्नीस बीस बीस जून को देर। एंड रात के ढाई बजे करियप्पा का मैसेज आ गया, सर मैं ऊपर पहुँच गया हूँ करा के। एंड दुश्मन तो यू नो दुश्मन ने जो पोजीशन ली थी उसने तकरीबन हिल से तकरीबन सौ सौ मीटर नीचे, बिकॉज गाड़ी ऊपर नहीं बैठते ना, वो तो अपना रिंग बनाते हैं, हाँ राइट, प्लस बोल्डर, तो उनके अंदर पैनिक हो गया।
रिंग बनाते हैं।
और इतनी देर थोड़ी देर के बाद न्यूज़ इसका भी आ गया, लद्दाख स्काउट कंपनी कमांडर का, वो भी ऊपर पहुंच गया करा के देर। तो देन वी रियलाइज दैट अभी दुश्मन भागेगा वहाँ से, ठीक है ना, उनके पास और कोई चारा ही नहीं है there. But though we realise that कुछ ना कुछ होगा, क्लैशेस होंगे, कुछ होगा, बट एटलीस्ट काम तो हो गया करके। तो दुश्मन रिएक्टेड, उन्होंने पर जितनी आर्टिलरी थी उन्होंने सब वहाँ भी फायर की और नीचे बेस पे भी फायर की। उस टाइम शेलिंग में जैसे यू नो काम हो गया तो वी सेड फाइन, तो we are just about to move when that shrapnel hit me on the nose करा के there, and but the job had been done, right, okay there. So eastern flank was cleared and now we were ready to prepare for the there करा के। अभी जनरल मलिक साहब काम आ गया, उन्होंने दो या तीन बटालियन मेरे को रिलीज़ करनी थी, ठीक है ना, ओके देर, जो कि अगले दिनों में हो गया uh, करा के। बटालियन लकली अवेलेबल थी खालसी में, uh, जो रिजर्व डिवीज़न आ गई थी, तो रिजर्व डिवीज़न की ब्रिगेड था, उनका ब्रिगेड कमांडर अवधेश प्रकाश था, उसकी battalions
Reverse division six six Ashok Kuku, General Ashok Kuku वाली।
six div six div हाँ कुकू वाले, yes there, Huku Huku,
He was my father's uh, BM.
okay right, and Avdesh Prakash was my coursemate who was commanding that brigade there. And तो उसकी सेवनटीन गढ़वाल है और प्लस और इन बटालियंस को रिलीज़ किया, तो इनको सेवनटीन गढ़वाल को चाइना नाला में हुक मारने के लिए कर दिया There and इसको क्या बोलते हैं अपना जो प्लान था सबसे आगे जो खालूबार रेड लाइन थी उसमें लद्दाख स्काउट्स जाएंगे, बीच में 22 ग्रेनेडर्स आ गई थी तो 22 ग्रेनेडर्स को बोला करने के लिए, एंड नीचे से 4812 से 12 जैकल आई, एंड कुकरथांग हमने बोला होल्ड, एंड इसकी जो battalion less two company Lalit Rai had joined as the CO of 111 है, उसको बोला to become two companies as a reserve somewhere near behind 22 grenadiers Khalubar के पीछे, so that to reinforce in case required. And उधर
और सर मैं ये सब जो आप बता रहे हो इतना टेक्निकल डिटेल से, मुझे लगता है कि एक एनिमेशन टाइप का हमको कुछ बनाना चाहिए, किसी को बनाना चाहिए ये एक्सप्लेन करने के लिए, क्योंकि लोगों को पता नहीं है कि ये
पूरा सर बटालिक सेक्टर का आपको मैं वही रिक्वेस्ट है कि आ, हम जब आएंगे इसके आखिरी में बटालिक सेक्टर का किसी को कुछ पता नहीं क्या क्या हुआ, ठीक है, बट जो एंड रिजल्ट्स हैं बटालिक सेक्टर के are far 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 higher and then.
बटालिक का तो पूरा सैंड मॉडल बना के।
कब तक क्लियर हो गया था सर पूरा सेक्टर?
मैं वही कह रहा हूँ कि सर इसको 9 जुलाई तक क्लियर हो गया था पूरा बटालिक सेक्टर है देर।
19 दिन में।
एंड नहीं, हमने ऑपरेशन ही शुरू किया 28 जून को।
अच्छा।
28 जून को लेके तकरीबन 4-5 तक हमने ये सब फीचर्स कैप्चर कर दिए, एंड फिर मुंथुडालो से जाके लाइन ऑफ कंट्रोल हमने कैप्चर कर दी 9 जुलाई तक देर। अभी बटालिक से द्रास मश्को तो 26 जुलाई तो जाके ख़त्म हुए हैं करा के दे। तो what I am saying is it was very superior operation which was done by encirclement rather than by attrition of one feature, second feature, third feature. So uh, really इसमें um, uh, there, but somehow this operation never got saw the light of the day. One reason it was fought under three div, uh, right, for whatever reason, that three, three div के ऊपर इतना फोकस नहीं था कि उसको ब्लेम कर रहे थे डिवीजन को देर। और मेरा हर टाइम मैं कहता रह गया कि भाई सेवेंटी ब्रिगेड तो थ्री डिव का हिस्सा है, बट हमारे पास तो कोई, हमने कोई इंट्रूजन अलाउ नहीं किया, हम तो भी तो पीछे वैली में बैठे थे और आए हैं। और
और सर ये इतना सारा, इतना बड़ा सेक्टर था, इतने बड़े ऑपरेशंस हुए, जो इन मतलब अवार्ड्स मिले हैं जो इस ऑपरेशंस के दौरान पूरे Kargil war में, वो मुझे लगता है कि बटालिक सेक्टर में बहुत कम है। शायद मनोज पांडे एक, एक
एक पीवीसी है, दो, दो, दो एमवीसी हैं, चिंटू गोगोई और वांगचुक करा के।
अच्छा।
सो बहुत थोड़े थे इंडिविजुअल अवार्ड्स। ये तो लकली 2005 में एक कमेटी बैठी है जो कि बैटल एंड थिएटर ऑनर्स देती है। उस कमेटी के सतीश नाम्बियार साहब, लेफ्टिनेंट जनरल सतीश नाम्बियार हेड थे। उन्होंने फिर हाईलाइट किया कि बटालिक सेक्टर के ऑपरेशंस
उन्होंने आई थिंक आपकी सात बटालियंस को उन्होंने बैटल
हाँ सर, उन्होंने जो अपने फाइनली मेरे पास जो 11 बटालियन हुई हैं देर, उसमें से 7 बटालियन को बैटल एंड थिएटर ऑनर्स दिए हैं। And total, total battle and theatre honours इस लड़ाई में Kargil में 17 मिले हैं, 7 तो खाली 70 ब्रिगेड को ही मिले हैं बटालिक में, and there were 7 brigades involve.
बड़ी बात है।
वहाँ से seventy nine brigade one ninety two brigade Tiger Hill मशकों में seventy nine brigade one ninety two brigade मशकों में फिफ्टी सिक्स ब्रिगेड टोलोलिंग में है फिर वन टू वन ब्रिगेड फिर पैराशूट ब्रिगेड एंड उधर फिफ्टी पैराशूट ब्रिगेड और एक अपना सियाचिन ब्रिगेड।
बट ये इमीडिएटली आफ्टर वॉर नहीं मिले, ये
ये तो
वही ना मिले।
रिव्यू के बाद।
थिएटर ऑनर्स ना ये तो थिएटर ऑनर अलग होता है।
अच्छा।
वो उसे पूरी स्टडी होके फिर वो बैटल ऑनर्स देते हैं। पर मैं आप
तो ये कहीं ना कहीं इनजस्टिस हुआ है यहाँ पे।
सब काफ़ी इनजस्टिस हुआ है एंड अभी भी जो मेमोरियल बना हुआ है द्रास का जो मेमोरियल है जिसको कि हम Kargil मेमोरियल कहते हैं वो हम कहते हैं कि भाई वो एट डिव मेमोरियल है एट डिवीज़न का मेमोरियल है क्योंकि एट डिवीज़न ने वहाँ द्रास में एक्शन किया।
बटालिक का नाम नहीं है।
हम लोग ने फाइट किया है थ्री डिवीज़न के अंदर। थ्री डिवीज़न का बटाले का रिप्रेजेंटेशन वहाँ है थोड़ा सा नाम दिखाने के लिए है वहाँ है ही नहीं है बिकॉज़ ये ऑपरेशन फाइट हुआ है थ्री डिवीज़न के नीचे।
और कितने सोल्जर्स उस सेक्टर में शहीद हुए हैं सर?
सर हमारे एक और बेस्ट पार्ट है maximum results minimum casualties maximum POW captured six out of the eight POW हमारे पास कैप्चर्ड हैं। मैक्सिमम दुश्मन को बरी किया हमने। The results are outstanding when you compare the list of their general Bami की किताब है उस बारे तो उसमें क्रोनोलॉजी को उन्होंने किया हुआ है कि results are outstanding and by and by ninth July by ninth July सब कुछ खत्म है। वहाँ छब्बीस जुलाई तक नहीं हुआ।
मैं तुमको बताता हूँ नाइन जुलाई को क्या हुआ था कि
पहला सेक्टर था जिसमें क्लियर हो गया।
यस कंप्लीटली क्लियर
नाइन जुलाई को मैं बादामी बाग में था और मैं वहाँ से टेक ऑफ़ कर रहा था वापस जाने के लिए। मेरे को भेज दिया गया था बाहर। आठ तारीख को वो पूरा वो जो ड्रामा हुआ था कारगिल में। तो उस बादामी बाग में टेक ऑफ़ करने के लिए रेडी हो रहे थे जब उधर से एक और चीता आया, लैंड किया और general Kishan Pal fifteen corps commander, उनकी गोद में स्टिंगर था।
बहुत खुश था उस दिन।
उस दिन स्टिंगर था और वो उतरे और वो मैं मेरे उनसे मुलाकात हुई थी एक दो बारी, बट वो मुझे जानते नहीं थे। मुझे देखा जैसे कि कोई हॉकी मैच या क्रिकेट मैच जीत के कोई आ रहा हो, उसके हाथ में स्टिंगर, उसने स्टिंगर रखा टेबल पे, मेरे को कहा के हम you know we cleared Batalik, we cleared Batalik. He was he was so thrilled, I mean you know कि क्या हो गया। वो बात दूसरी है कि बाद में क्या हुआ, क्या ड्रामा हुआ, पर उस मिनट में आज उन्होंने एक शब्द घड़ी घड़ी दो बार बोला, बटालिक में तो मिरेकल हो गया, बटालिक में तो मिरेकल हो गया। ऐसे सब उठ के भाग गए, हम हम मॉप अप कर रहे हैं वहाँ पे।
So basically Batalik sector and its you including and other officers who fought there, वो तो विक्टिम बन गए ना उस सक्सेस के।
अब ये सब
सर ऐसा है luckily within the अपने subordinates and within the troops the message is very well clear जिन्होंने स्टडी किया हुआ है कि एंड की किताबों में भी देख लो इवन जनरल मालिक की अपनी किताब जनरल बमी की किताब कोई भी किताब his father's book there Batalik sector operations have got the due but on the ground जो है कि जो मेमोरियल है वो जो ऑफिशियल कवरेज है बटालिक का नहीं है। वो क्यों नहीं है? क्योंकि जो मेरे को लग रहा है कहीं इन्होंने कहानी बना दी कि क्योंकि थ्री डिवीज़न होल्ड कर रही थी इंट्रूजन हुआ उनके एरिया में भाई वो ब्लेम गेम है थ्री डिवीज़न ब्लेम गेम है three division bad division eight division जो आई है गुड डिवीज़न बट वो टेम्प्रेरी था उस टाइम के लिए।
ब्लेम गेम आ गया।
अभी पच्चीस साल आ रहे हैं हमको कुछ लेसन सीखने चाहिए।
क्योंकि सर ये हम सीख ही नहीं पा रहे हैं। मैं देख रहा हूँ बासठ में पैंसठ में इकहत्तर का हमने डिस्कस नहीं किया है लेकिन उन्नीस सौ निन्यानवे फिर।
देखिए ये तो मैंने कई मैं तो कई बार ही बोलता हूँ कि जो हमारा जो अवार्ड सिस्टम है उसको मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि जो अवार्ड्स दिए गए हैं वो डिजर्विंग थे कि नहीं थे, पर जो हमारा अवार्ड सिस्टम है उसको रिवैम्प करना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि कई बार क्या होता है कि अवार्ड्स दिए जाते हैं फॉर कई बार उसमें आ जाता है कि ये मेरी रेजिमेंट का है, वो पोजीशन में है देने के लिए तो दे देते हैं, लेकिन फिर नैरेटिव्स भी इम्पैक्ट हो जाते हैं। चलो वो तो होएगा ही, थोड़ा बहुत तो चलेगा, लेकिन जब आप अवार्ड देते हैं फिर आपको साइटेशन लिखनी पड़ती है, साइटेशन आपकी फिर ऑफिशियल हिस्ट्री बन जाती है। लोगों को तो सिर्फ वो साइटेशन याद रहती है ना, ये जो लंबी चौड़ी कहानी आप सुना रहे हैं वो तो फिर किसके, वो तो सिर्फ सीरियस मिलिट्री हिस्ट्री वालों को जिनका काम पेशा है इसको समझना, वो समझते हैं। पर एक चीज़ मैं और बोलूँगा सर कि मैं उसके बाद मैंने आईएमए की फिल्म की थी, एनडीए की फिल्म की थी स्टैंडर्ड बेरर्स, फिर आईएमए की मेकिंग ऑफ अ वॉरियर। तो एक एक्सरसाइज हो रही थी सर, पर्वत रक्षक, पर्वत रक्षा हो जो भी होती है। तो मैं जब तक ऊपर पहुंचा वहाँ पे अपना कैमरा वैमरा लेके, अंधेरा हो गया था। तो वहाँ बॉनफायर हो रही थी और वहाँ पे सारे प्लेटून कमांडर्स और कंपनी कमांडर्स बैठे हुए थे, और आईएमए में जो भी जाते थे एज इंस्ट्रक्टर्स उनको वो ऑल द चैप्स जिन्होंने कारगिल की लड़ाई में बहुत अच्छा किया था, तो जनरली वी आर सीज और एक आध एम वी सीज भी थे वहाँ पे, सब बैठे हुए थे। मैं भी चुपचाप आके बैठ गया वहाँ पे और पूरी कारगिल की बात हो रही थी। और उसमें क्योंकि अवार्ड सारे एट डिवीजन के, मोस्ट ऑफ देम आठ डिवीजन के थे, तो मैं पहले से सुनता रहा, मैं चुप नहीं रहा, मेरी भी आदत है। तो मैंने बोला देखो ये तो सब ठीक है, पर बटालिक पे जो हुआ था, तो मैं अपनी तरफ से जो मुझे मालूम था, क्योंकि मैं दो तीन बार आया था आपके सेक्टर में, तुर्तुक भी गया था ये सब, और मैंने बटालिक का जिक्र किया और मैंने 27 राजपूत वगैरह की जो तुर्तुक में उस साइड में जो लड़ाई हुई थी, मैंने कहा भैया उनका भी कुछ है। तो पहले तो सब मुड़ के देखा ही ये कौन है, ये कौन बोल रहा है बीच में।
Then एक दो they they were unanimous, they said कि जो जो बटालिक में फाइटिंग हुई है ऑन द ग्राउंड उसका तो it has not got its due. So this was, जैसे आप कह रहे हो ना कि यो अपने जो कंटेम्प्रेरीज थे उनको सबको मालूम था और जो जो लेवल ऑफ रिस्पेक्ट थी कि बटालिक में ये पुल ऑफ करना and as he's saying with minimum casualties, क्योंकि एट डिवीजन की casualties, it's not eight division versus three division. It is they fought a different war, they fought a different war, but you have to recognize and balance both. तीन डिवीजन में आज आप अभी भी आपके पास वहाँ पे वॉर मेमोरियल नहीं है। ये मेरे ख्याल से अगर इसी चैनल के ये भी मैसेज आ जाए और थ्री अपने वहाँ पे अब तो आप किसी को वी आर सीज वगैरह नहीं दे सकते, लेकिन आप उनको रिकग्नाइज तो करिए। बटालिक की लड़ाई जैसे ब्रिगेडियर साहब कह
American Army has been doing it. I mean, they are doing it post Vietnam के अभी भी।
सर मैं 71 वॉर पे बैटल ऑफ आशुगंज, क्योंकि वहाँ ब्रिगेड कमांडर के साथ किया होता, यही तो कहानी है वहाँ पे। वो मिश्रा साहब ने जो गड़बड़ की तो वो पूरा उसमें गए। जब मेरे पिताजी गुजरे हैं, उनकी आखिरी शब्द ये थे कि कर्नल ऑफ द रेजिमेंट उस टाइम जनरल चक्रवर्ती थे कि भैया आशुगंज में अभी भी मेरी पलटन को रिकग्निशन दे दो, लेकिन नहीं होता है।
पर ये it keeps happening, द सेम मिस्टेक्स जो हम रिपीट करते रहते हैं हर वॉर में।
वो तो होएगा ही, हो रहा है,
सर, सर ऐसा है कि history is written by those in power, right? There the there was whatever said at that time, जो माइंडसेट थे, जो कोटरी कमांड कंट्रोल में थी, उन्होंने हिस्ट्री लिखी है जैसे उन, उनके सोच विचार में उन्होंने एक किस्म का हिस्ट्री लिखने का प्लान बनाया, जिसमें जैसे कि है 3 division bad division, 8 division good division, right?
इन्फ्लुएंस होती
Under that वो सब चीज़ें फॉलन की गई हैं। तो if that was the mindset then it is there. But the point is 25 years के बाद, 25 इयर्स के बाद अभी to draw the right lessons, to
है, वो तो था ना उस टाइम, ठीक है, व्हाट एवर।
हाँ, पूरा मिलिट्री लीडरशिप वो जो उस टाइम पे बायसेस थे वो नहीं है, पॉलिटिकल
write the this thing, अभी ब्रॉड शोल्डर होना है,
देखिए अगर आप
चेंज हो चुका है कंप्लीट।
अभी कंधे बड़े होने चाहिए, हमको इस चीज़ को करना चाहिए।
अगर आप 25 साल बाद भी असलियत क्या थी और वो लेसन नहीं ड्रॉ करेंगे तो फिर फायदा क्या है मिलिट्री।
मैं पूछता रहता हूँ कि भाई there is no denying that जो विक्ट्री हुई है वो 8 डिवीजन में हो, 3 डिवीजन में हो, 70 ब्रिगेड में हो, वो हमारे बटालियंस ने की है, हमारे जवानों ने की है, हमारे यंग ऑफिसर्स ने की है, और इवन कमांडिंग ऑफिसर्स भी बड़े एज ए बटालियन उन्होंने काम किए हैं।
Young officer, young officer
उसके ऊपर मैं ये कह रहा हूँ कि देयर इज़ अ बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि Kargil war को स्टडी किया जाए और देखा जाए कि जनरलशिप कहाँ थी, जनरलशिप कहाँ थी, क्योंकि इस लड़ाई में जनरलशिप का क्या रोल था। क्योंकि अभी हम देख रहे हैं इसराइल वाली लड़ाई ले लो, अभी इसराइल वाला, ठीक है, हम कह रहे हैं कि भाई इनको 5 दिन के बाद अटैक का हुक्म मिल गया था वन इलेवन जी आर को? कोई तैयारी नहीं थी, कोई सामान नहीं था। इसराइल क्या, हम कल जाके गाज़ा को ख़त्म कर देंगे, एक महीने से बैठे हुए हैं ना, अभी गए हैं एक महीने के बाद।
वो प्रिपेयर कर रहे हैं ना वो।
मेरा कहने का मतलब है ये जो मिलिट्री रियलिटी को एक्सेप्ट करना इज़ वेरी इंपॉर्टेंट है। आपको इतनी जल्दी हमले शुरू में नहीं करने चाहिए थे। क्या पता ये लड़ाई 550 के बदले 150 बंदों में हो सकती थी।
सर मैं वही, मैं ये आखिरी मेरा यही सवाल है। अब हमने ये एक कॉमन सेंस वाली बात है, मेरे को नहीं पता मिलिट्रीली ये कितना स्टूपिड क्वेश्चन है, लेकिन ये सब लोग टोपी बैठे हुए थे ऊपर चोटियों पे और हम नीचे से ऊपर चढ़ रहे थे। इनके पास ऊपर ना कुछ खाने का था ना पीने का, बियॉन्ड अ सर्टेन लिमिट। तो हम ऊपर चढ़े ही क्यों,
देखो
हम नीचे ही क्यों नहीं बैठे रहे?
आपने बहुत अच्छा सवाल पूछा। हमको थोड़ा सा इनको और गोले भरा बरसा के ये करके ये ये सवाल अभी तक वही तो कह रहा हूँ, ये कोई पूछ नहीं रहा, कोई पूछ नहीं रहा।
ये जल्दी क्यों थी मतलब ऊपर चढ़ने की?
ये तो अपना फिर अपने we became victims of our own political pressure.
तो ये जो 528 लोग मरे हैं, हमारे सोल्जर्स मरे हैं, तो ये इतने, ये इसलिए तो मरे ना ऊपर चढ़ते हुए।
करेक्ट। ये थोड़ी देर हो सकता था, पर थोड़ी देर के बाद आपका आप आराम से कर सकते थे एंड बिना लिमिटेड कैजुअलिटी।
उनके पास तो कुछ एडवांटेज था ही नहीं।
अभी इसराइल का देख लो, वो मैं नेतन्याहू की स्टेटमेंट देख रहा हूँ, वो कह रहा है it will action will be done what the military commander on the ground finally says कब हम जाने को तैयार हैं, उसके मुताबिक होगा, ठीक है ना, uh, करा के देर वो एक महीना डिले कर गए हैं।
उसका असेसमेंट जो है वो
सब हंस रहे हैं पहले इसराइल के ऊपर अभी हंस रहे थे कि भाई तुम एक महीने से बोल रहे हो हम चले जाएंगे, वो अंदर नहीं गए क्योंकि उनको पता कैजुअलिटीज़ होंगी। वो सब कुछ पहला डिटर्मिन करके सब कुछ करके करके सॉफ्टन करके हम आराम से इनको सॉफ्टन कर सकते थे ना। हमारा क्या जाता पंद्रह बीस दिन महीना सॉफ्टन करके इनको शेलिंग से वैसे फिर जाना चाहिए था।
सबसे बड़ा लेसन जो डिफीट इनटू विक्ट्री में जनरल स्लिम भी बात करते हैं, जब वो, जब जापानीज इन्वेजन आई थी तो जब, जब वो पूरी लड़ाई इनिशियली तो रिवर्स पे रिवर्स पे रिवर्स था, उन्होंने दो पॉइंट्स में किए हैं जो सबसे इम्पोर्टेंट है। एक तो ये सेज कि मेरे को एक स्लेज हैमर चाहिए टू ब्रेक अ पीनट और अ वॉलनट, क्योंकि मेरे को अपने मैं, मैं काय को चोट खाऊं, तो मैं मारूंगा तो इतने बड़े हथौड़े से मारूंगा कि उसके चिथड़े कर देने मैंने। ये हम ये बटालिक सेक्टर में तो चिथड़े क्या, वो हैमर क्या, वहाँ पे तो आप स्क्रू ड्राइवर लेके पोक कर रहे हैं।
आपको आप, आपको दो, दो साल लगने थे ये नॉर्मल तरीके से करते जैसे और क्या है, यहाँ तो दो साल ढाई तीन साल लगने थे।
नहीं, यहाँ पे अगर 21 पहाड़ी थी तो ये तो 21 का मतलब लगा लो हर एक पे 20-30 भी लोग मरते तो कितने हो गए?
बस वही, बस वही। एंड चलते
एक तरफ पूरे 528 है और एक तरफ ये होता।
चलो अब जो होना था, पर इसका सबसे बड़ा ये पॉइंट ये है,
तो मतलब वही डिसीजन मेकिंग ऊपर से हो रही थी rather than commanders on the ground.
शुरू में हो रही थी तभी तो वो लेना पड़ा, पर उसका उसको गलत उन्होंने समझ लिया।
नहीं, ये पूरा अप्रोच ही मेरे को मतलब कभी समझ में नहीं आया कि 528 का मरने का मतलब ही नहीं है।
देखो सबसे देखो सबसे बड़ी बात तो ये है कि आपका कमांडर ऑन द ग्राउंड कह रहा है कि मैं बोलना चाहता हूँ 800 पर मैं 600 बोलूँगा, फिर आपके डिविजनल कमांडर जनरल बुधवार कह रहे हैं कि मैं बोलना चाहता हूँ साढ़े चार सौ पर मैं तीन सौ बोलूँगा, और फिर कोर कमांडर कह रहा है कि नहीं पैंतालीस हैं और वो भी मिलिटेंट्स। ये ब्रिज की गेम तो नहीं है ना कि one no trumps, two trumps और थ्री डायमंड्स और व्हाटएवर। आपका जब कमांडर कह रहा है, आपकी जो हमारा जो ये सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है कि जो फीडबैक आता है ना, हम उसको डिसमिस कर देते हैं कि ये ओवर ओवर
और खासकर सर ये मिलिट्री मिलिट्री सर्कल्स में ज़्यादा डिसमिस होता है।
ये जो
अगर आप किसी सिविलियन को बोलोगे कि देखो ये एक्चुअल सिचुएशन था, ये ऐसे हो सकता था, वो एग्री कर सकता है।
से निकल आएगा। हाँ
लेकिन अगर आप मिलिट्री सर्कल्स में ये बोलोगे अरे तुम क्या बात कर रहे हो, ये गलत है, मतलब ये रिएक्शन आता है।
देखो ये जो 45 मेरे को अभी जनरल मलिक साहब ने किताब लिखी कि प्रेस ने पूछा इनसे कि ऐसा बोला था आपके कोर कमांडर साहब ने, देर उन्होंने ये बोला कि भाई मैंने बोला था 600 650, डिव कमांडर ने बोला था 400 450, पर जब वो आ जाता है कि कोर कमांडर साहब ने 45 and that to militants, you know, वो गोलमोल जवाब दे दिया उन्होंने प्रेस को बाद में, जब अभी कहीं किसी इंटरव्यू में कहीं करा के दे, बट वीडियो क्लिप हैं आपके, देख लो, ये कोर कमांडर साहब के, जबकि टोललिंग कैप्चर हो गया है, सत्रह का है, सत्रह जून का है, where he says very clearly that till Tololing was captured and I recovered the weapons from Tololing, then I changed my opinion that um, uh, they, these are not uh, uh, militants, these are uh, regulars and they are heavily armed. सत्रह जून की अपनी उनकी रिकॉर्डिंग है, I can pass it on to you just now, right. उस टाइम में उन्होंने चेंज किया, पर सत्रह मई तक, सत्रह जून तक तो जितनी कैजुअलिटीज हुई हैं, then we could have reduced them ना, had the mindset been different.
चलो आई थिंक अब हमारा दो घंटे का तो आराम से कवर हो गया।
चलो सर, एक एक ये का, मतलब एक नैरेटिव है कि ये it's it was all good, Kargil war बहुत उस तरीके से, तो और थोड़ा एक मॉडरेट तरीके से हमने उसको एक अ, अलग नैरेटिव भी है इन द सेंस कि it was all good but there are some mistakes which we need to learn from.
It was all good और सब। एक और चीज़ मैं बोलना चाहता हूँ, क्योंकि मैं उसको फिल्म भी कर रहा था पीछे और मैंने पहले भी बोला है कि इसमें जो बासठ की लड़ाई का जो गोश्त था वो बीच में 65 भी हुआ, 71 भी हुआ, पर जो एक्चुअली कारगिल में हमने बरी किया है, क्योंकि वहाँ पे ट्रक ड्राइवर्स हों, चाहे उनके असिस्टेंट्स हों, चाहे पोर्टर्स हों, हर एक भारतीय आगे जा रहा था। मैंने किसी को लड़खड़ाते हुए नहीं देखा कि भाई मैं वापस जा रहा हूँ। It was a fantastic sight. और क्या हो रहा था, शेलिंग हो रही थी। शेलिंग में तो वो गोला दो मिनट पहले चल चुका है, कहीं भी गिर सकता है, कोई नहीं। और ट्रक ड्राइवर्स कहाँ के हैं, कोई उड़ीसा का है, कोई वेस्ट बंगाल का है, कोई गुजरात से आ रहा है, कोई मलयाली है, कोई तमिलियन है, सब के सब। और everybody, there was a higher cause and I think you'll agree with that. आप you were at the fighting edge, but this was a biggest gain of Kargil, that suddenly that जो अपना जो तिरंगा है ना, उसके लिए सब जान देने को तैयार थे। पर उसके अंदर
Maybe sir because one of the factors was कि ये टेलीवाइज्ड हुआ था एक तरीके से।
टेलीविजन ने क्रिएटेड इट्स ओन, पर वहाँ पे तो आपको नहीं पता ना कि टेलीवाइज हो रहा है। वहाँ पे तो हम लोग बैठे हुए थे, हम लोगों को क्या मालूम पीछे क्या हो रहा है।
इट्स ऑल्सो कि एक नेशन भी मैच्योर हो रहा है।
Countries, no, but it is very important, and I think the especially Batalik, I hope from this interview itself कि ये मैसेज आ जाए कि भाई थ्री डिव का अभी भी आप जो इतिहास है, जो उनका वॉर मेमोरियल है, जो हमारे जो वहाँ मरे हैं, जो, जो भी है, उनको आप जस्टिस तो दीजिए। और इस, इस नेशन का बनता है। अब नेशनल वॉर मेमोरियल बन गया है, ये हो गया है, तो अब चलो एट डिव का मेमोरियल द्रास में है तो लेह में कर दीजिए या आप कारगिल में कहीं भी करिए, लेकिन बनाइए तो सही। Thank you very much sir.
Thank you for your service and thank you for coming and talking to us sir. Thank you sir for another <laughs> two hour, two and a half hours.
तुम मुझे मरवाओगे।
<laughs>
And in remembrance, I say again, it was the young um, uh, jawans, the um, young officers, and uh, जो हमारी बटालियंस हैं जिन्होंने रियली कारगिल को जिताया है, ठीक है ना। उनके लिए hats off to them that they are the ones who really delivered this thing, notwithstanding जो शॉर्टकमिंग्स हम कह रहे हैं वो ऊपर नीचे थी, वो हर हर लड़ाई में होंगी जिनको कि स्टडी किया जाना चाहिए आगे के लेसन्स के लिए। But
That is the main objective ये इस इंटरव्यू का भी।
Of this whole discussion. हाँ जी, चलिए पच्चीस साल बाद sir, salute.
Thank you sir, thank you so much. Salute sir.
<laughs>
thank you so much.